हेलो प्यारे बच्चों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। कैसे हैं सभी लोग? बढ़िया, अच्छे से काम चल रहा है। Again welcome to your favourite channel PhysicsWallah। Myself Ashutosh Gupta, आपको सभी को पता है। और मैं देख रहा हूँ आप लोग काफ़ी सराह रहे इस सीरीज़ को, काफ़ी सारा फ़ायदा आपको हो रहा है। हम लोगों की मेहनत रंग ला रही है। हमें यही उम्मीद थी कि आपको इस सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा और आपके सारे टॉपिक बहुत अच्छे से रिवाइज हो जाएंगे। तो बहुत अच्छी बात है बेटा, इन क्वेश्चंस को बहुत सीरियसली लो। हम लोग मेंस के क्वेश्चन, कुछ उसमें एडवांस के क्वेश्चंस भी डिस्कस कर रहे हैं और एम यही है कि हम पूरे टॉपिक को अच्छे से कवर अप कर सकें। तो उम्मीद है कि इसके पहले जो टॉपिक हम लोगों ने डिस्कस किए उससे आपके सारे आइडियाज़ क्लियर हुए होंगे। उसके अलावा जो भी डाउट्स रहे होंगे वो भी आपको वहाँ से समझ में आया होगा कि क्या-क्या चीज़ें हैं। अब उसी सीक्वेंस में आज हम लोग अपने अगले टॉपिक पर आते हैं जो कि गैस स्टेट है, states of matter, जो आपके फिजिक्स में भी पढ़ा जाता है, CHEMISTRY में भी पढ़ा जाता है। इनफैक्ट अगेन CHEMISTRY में ये ज़्यादा पढ़ा जाता है। फिजिक्स में तो हम लोग केवल आइडियल गैस के बारे में पढ़ते हैं, जबकि CHEMISTRY में हम गैस, आइडियल गैस और रियल गैस दो नामों से इस चैप्टर को पढ़ा जाता है। मतलब बेसिकली इस चैप्टर में गैस के बिहेवियर का डिस्कशन होता है और उसी बिहेवियर के डिस्कशन, बिहेवियर के बेसिस पर गैसेस को दो नामों से कैटेगराइज किया जाता है। एक है आइडियल गैस, एक है नॉन आइडियल गैस, या जिसको हम रियल गैस के नाम से जानते हैं। डिफरेंस कुछ इस तरह का होता है बेटा कि अगर गैस का एक पर्टिकुलर काइंड ऑफ बिहेवियर, मतलब जिसको हम आइडियल बिहेवियर सो कॉल्ड बोलते हैं, अगर गैसेस आइडियली बिहेव कर रही हों तो हम उसको आइडियल गैस नाम दे देते हैं, और अगर गैसेस आइडियली बिहेव ना कर रही हों तो हम उसको नॉन आइडियल गैस नाम दे देते हैं। और सच्चाई कुछ इस तरह की है कि कोई एक पर्टिकुलर गैस किसी कंडीशन पर आइडियली बिहेव करती है, किसी और कंडीशन पर नॉन आइडियली बिहेव करती है। ये गैस की अपनी करेक्टरिस्टिक है जो कि कंडीशन पर डिपेंडेंट है। इसको हम लोग ऐसे समझ सकते हैं कि मैं बहुत ईमानदार हूं जब तक मुझको चोरी करने का मौका नहीं मिलता, और जब मुझे चोरी करने का मौका मिलता है तो मैं चो-, चोरी कर लेता हूं। तो इसका मतलब कि मैं, मैं ईमानदार हूं या फिर मैं चोर हूं, अगर ये क्वेश्चन हमसे पूछा जाए तो डिपेंड्स, डिपेंड अपॉन की कंडीशन क्या है, किस तरह की कंडीशन है, उसके बेसिस पर ये बिहेवियर मेरा सामने आएगा। मतलब बेसिकली मैं तो आशुतोष गुप्ता हूं और ये मेरा बिहेवियर है। वैसे ही गैसेस गैसेस ही हैं और आइडियल गैस और नॉन आइडियल गैस उनका बिहेवियर है जो कि अलग-अलग कंडीशन पर डिपेंड करता है। कहानी कुछ इस तरह की है कि गैसेस आइडियली बिहेव करती दिखाई पड़ती हैं at relatively lower pressure and relatively higher temperature.
At low pressure and high temperature gases ideally behave करती हैं, और अगर प्रेशर टेम्परेचर कंडीशन बदल दी जाए, मतलब अगर प्रेशर को रिलेटिवली हायर साइड में लिया जाए और टेम्परेचर को रिलेटिवली लोअर साइड में लिया जाए, तो गैसेस का नॉन आइडियल बिहेवियर देखने को मिलता है, जिसको फर्दर दो नामों से पढ़ा जाता है, negative deviation from ideal behaviour, positive deviation from ideal behaviour. इस तरह का डिस्कशन और उसके पीछे के रीजंस, वो सारी चीजें इस चैप्टर में डिस्कस होती है। तो सबसे पहले हम लोग कुछ क्वेश्चंस आइडियल गैस से रिलेटेड जो पूछे गए हैं उनको डिस्कस करेंगे, उससे अपनी चीजों को रिवाइज करेंगे, एंड then फिर रियल गैस के बारे में जो भी बातें हैं उनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन पर आएँगे। तो उम्मीद है कि अगेन आपका ये पूरा टॉपिक बहुत अच्छे से आपका क्लियर हो जाएगा। तो पहले मैं अगेन आपको यही सजेशन दूँगा कि आप जो भी क्वेश्चन सामने आए एक बार आप खुद से अटेम्प्ट करके देख लो, आप देखो कि आपका दिमाग उस पर कैसे चल रहा है, एंड then फिर उसके बाद मैं क्या बता रहा हूँ उसको ध्यान से सुन लो और उसके बाद आपकी चीजें क्लियर हो जाएँगी, ऐसा मेरा विश्वास है। ठीक है, तो चलो आज आगे बात करते हैं हम लोग। कहाँ गया पहला क्वेश्चन? पहला क्वेश्चन कहा गया था, an open vessel, open vessel word यहां पर यूज किया है, at 27 degree centigrade is heated until two-fifths of the air in it has escaped from the vessel, assuming that the volume of the vessel remain constant and the temperature at which vessel has been heated is, वो हमें टेम्परेचर पूछा गया है। मतलब बेटा यहाँ पर हमसे एक ओपन वेसल की बात की जा रही है। ओपन वेसल का मतलब कंटेनर है जो कि ओपन है और इस कंटेनर के अंदर एयर है ऐसा हमें बताया जा रहा है, एयर यहाँ पर प्रेजेंट है ऐसा हमसे कहा जा रहा है। और इसका इनिशियली टेम्परेचर 27 डिग्री सेंटीग्रेड दिया गया है, जिसको केल्विन में लिखते हैं तो 300 केल्विन टेम्परेचर हमसे बताया गया है। और कहा जा रहा है कि जब इसको हीट किया गया, मतलब टेम्परेचर को बढ़ा करके किसी और टेम्परेचर पर लेके गए, तो जितनी गैस इसके अंदर थी, मान लेते हैं कि एन मोल गैस थी, एन इनिशियल हम मान लेते हैं कि एन मोल गैस इसके अंदर प्रेजेंट थी, एन मोल एयर इसमें प्रेजेंट थी, तो हीट करने पर फाइनल ये कहा जा रहा है कि टू फिफ्थ ऑफ द एयर निकल गई, टू फिफ्थ ऑफ द मतलब टोटल एयर का टू फिफ्थ निकल गया, टू फिफ्थ फ्रैक्शन में ये लैंग्वेज बोली गई है, फ्रैक्शन में टू फिफ्थ अगर निकल गया, इसका ये मीनिंग है बेटा कि three fifth of gas, total one में से टू फिफ्थ अगर निकल जाए तो थ्री फिफ्थ ऑफ द गैस बच जाएगी। इसका मतलब ये है कि अगर इनिशियली एन मोल थी तो फाइनली कितने मोल्स रह गई, three by five of total mole, इतने मोल गैस रह गई। और हमसे पूछा जा रहा है कि क्या, टेम्परेचर क्या किया गया होगा। तो हमेशा के लिए आप याद रख सकते हो कि अगर कंटेनर ओपन है, फॉर ओपन कंटेनर, अगर कंटेनर ओपन होता है बेटा तो इसका ये मीनिंग होता है कि इसमें हमेशा प्रेशर इनसाइड, प्रेशर इनसाइड हमेशा प्रेशर अंदर का बाहर के प्रेशर के बराबर होता है, बाहर के प्रेशर के बराबर होता है हमेशा। एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर जो अंदर का प्रेशर होगा वही बाहर का प्रेशर भी होगा और वो प्रेशर हमेशा कांस्टेंट रहेगा। अगर कंटेनर ओपन है वो हमेशा कांस्टेंट रहेगा क्योंकि बाहर का प्रेशर हमेशा कांस्टेंट होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमेशा कांस्टेंट रहता है और अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर के बराबर ही है, इसलिए अंदर का प्रेशर भी कांस्टेंट ही रहेगा। और इसके अलावा जो आपका वेसल है उसका वॉल्यूम भी कांस्टेंट ऐसा बता दिया गया है। वॉल्यूम ऑफ वेसल नहीं भी बताते तो भी बाय डिफॉल्ट आप ये बात फॉलो कर सकते हो कि वॉल्यूम ऑफ कंटेनर कांस्टेंट ही रहेगा। तो हम लोग जैसा कि जानते हैं ideal gases PV is equals to nRT को फॉलो करती हैं। Ideal gases PV is equals to nRT को फॉलो करती हैं। अब इस इक्वेशन को हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं कि PV upon R is equals to N into T, और प्रेशर आपका कांस्टेंट है, वॉल्यूम आपका कांस्टेंट है, आर आपका कांस्टेंट है। इसका मतलब PV upon R which is equal to NT की वैल्यू कांस्टेंट ही बनी रहेगी। PV अपॉन आर की वैल्यू हमेशा कांस्टेंट ही बनी रहेगी। इसका मतलब ये है कि अगर हम टेम्परेचर बदलेंगे बेटा तो हमारे मोल्स में चेंज आएगा, और वही यहां पर हुआ है। प्रेशर टेम्परेचर बदला गया है जिसकी वजह से गैस के मोल्स बदले गए हैं और हमसे फाइनल टेम्परेचर पूछा गया है। तो यहां से हमें दिखाई पड़ रहा है कि एनटी की वैल्यू हमेशा कांस्टेंट है, मतलब मोल में इस तरह से चेंज होगा, टेम्परेचर में इस तरह से चेंज होगा कि मोल और टेम्परेचर का मल्टीप्लीकेशन कांस्टेंट बना रहे। तो इसके बेसिस पर हम लोग ये कह सकते हैं कि N one T one is equals to N two T two. कहने का मतलब ये है कि इनिशियल मोल इनिशियल टेम्परेचर का multiplication final mole final temperature का मल्टीप्लिकेशन हमेशा बराबर बना रहेगा क्योंकि प्रेशर कांस्टेंट है और वॉल्यूम भी कांस्टेंट है। तो अगर टेम्परेचर बदला गया तो उसी हिसाब से मोल बदलेंगे। हमें यहां पर यह दिखाई पड़ रहा है कि मोल टेम्परेचर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा, कि टेम्परेचर अगर बढ़ाएंगे तो गैस के मोल घट जाएंगे। उसका रीजन भी आप समझ सकते हो, अगर गैस के मोल नहीं घटते तो टेम्परेचर बढ़ाने की वजह से इसके अंदर का प्रेशर बढ़ने लग जाता है, तो प्रेशर बढ़ने की वजह से एक्स्ट्रा एयर बाहर निकल जाएगी। अगर प्रेशर बढ़ेगा तो अंदर बाहर के प्रेशर में डिफरेंस क्रिएट होगा, तो एक्स्ट्रा एयर बाहर निकल जाएगी, जिससे अंदर का प्रेशर बाहर के प्रेशर के बराबर बना रहे। इसका मतलब नेट रिजल्ट ऐसा होगा कि प्रेशर अंदर का कांस्टेंट बना रहेगा और उसकी जगह मोल बदल जाएंगे, और वो कहानी यहां पर है। आप इसमें कुछ नहीं करना, वैल्यू पुट कर दो। इनिशियल मोल हम लोगों ने एज्यूम कर लिया है एन है, एन है। इनिशियल टेम्परेचर हमें बताया गया है 300 है। अच्छा, एक बात हमेशा ध्यान रखना होता है यहाँ पे गैस स्टेट में, गैस स्टेट क्या पूरी फिजिकल CHEMISTRY में भी ये बात हमें दिखाई पड़ती है कि जब भी टेम्परेचर का डेटा पुट किया जाता है तो टेम्परेचर का डेटा केल्विन में ही होना चाहिए, डिग्री सेंटीग्रेड में नहीं होना चाहिए। मतलब किसी भी फॉर्मूले में अगर हम टेम्परेचर की एब्सोल्यूट वैल्यू पुट कर रहे हैं तो temperature must be in kelvin. अगर फॉर्मूले में डिफरेंस इन टेम्परेचर रखा जा रहा है, डिफरेंस इन टेम्परेचर, तो डिफरेंस इन टेम्परेचर चाहे डिग्री सेंटीग्रेड में वैल्यू हो चाहे केल्विन में वैल्यू हो, वो दोनों इक्वल ही होती है, इसलिए आप उसको रख सकते हो। लेकिन अगर एब्सोल्यूट टेम्परेचर मतलब एग्जैक्टली टेम्परेचर कितना है ये वैल्यू की पुट करनी है तो वो हमेशा फॉर्मूले में केल्विन में ही पुट की जाएगी, इसीलिए हम लोगों ने शुरू में इसको केल्विन में चेंज कर लिया था। अब यहाँ पर वैल्यू पुट कर दो तो फाइनल मोल हमारे कितने हो चुके हैं वो बताया गया थ्री बाई फाइव। तो यहाँ पर अगर हम लोग थ्री बाई फाइव टाइम्स एन लिखें और टी टू टेम्परेचर हमें निकालना है तो आप ये देखो एन आपका कैंसिल आउट हो गया और ये बन रहा है टी टू की वैल्यू कितनी, तो three hundred into five divided by three, तो आपका थ्री कट जा रहा है और आपका आंसर आ रहा है कितना, 500 केल्विन। तो अगर आप ऑप्शन देखो तो 500 केल्विन भी लिखा है और 500 डिग्री सेंटीग्रेड भी लिखा है और आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, 500 केल्विन। तो इन बातों का ध्यान रखना है। आइडियल गैस में जो क्वेश्चंस हमसे पूछे जाते हैं, वैसे तो हम सबको ये बात पता है कि ideal gases PV is equals to nRT equation को फॉलो करती है। ये इक्वेशन आई कहां से है, तो ये चार लॉज का कॉम्बिनेशन है। कौन से laws, Boyle's law, Charles law, Gay-Lussac's law और एवोगैड्रो लॉ। एवोगैड्रो लॉ, चार लॉ को कंबाइन कर दिया तो ये PV is equals to nRT equation हमारी बन गई है। अब लॉस तो हमें पता होने ही चाहिए, उसके अलावा ये इक्वेशन पता होनी चाहिए। अब जो क्वेश्चंस इन जनरल हम लोगों को देखने को मिलते हैं वो डायरेक्टली ये इक्वेशन अप्लाई करने की बजाय एक कंपैरेटिव सिचुएशन हमें दी जाती है, कंपैरेटिव डिस्कशन कराया जाता है। तो उसमें हम क्योंकि इसको डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो जो कैलकुलेशन बनती है वो थोड़ी गंदी टाइप की होती है, इसलिए कैलकुलेशन को आसान बनाने का जो तरीका है वो यही है कि क्वेश्चन हम इस तरह का फ्रेम करें कि वो कंपैरेटिव डिस्कशन पर बेस्ड हो। कभी हमने प्रेशर को बदल दिया, उसकी वजह से वॉल्यूम में कैसा चेंज आया होगा, या टेम्परेचर बदल दिया तो प्रेशर में कैसा चेंज आया होगा, कुछ इस तरह का कंपैरेटिव डिस्कशन कराया जाता है। तो उसके हिसाब से हमें अगर क्वेश्चन सॉल्व करना है तो सबसे पहले आप ये देख लो कि PV equals to nRT में क्या-क्या कांस्टेंट है और क्या-क्या वेरिएबल है। तो आप इसको ऐसे लिखो कि कांस्टेंट वैल्यूज को एक साथ लिख दो, वेरिएबल्स को एक साथ लिख दो, तो आपको दिख जाएगा कि जो वेरिएबल्स हैं वो आपस में कैसे इंटर रिलेटेड हैं, जो वेरिएबल्स हैं वो आपस में कैसे एक दूसरे के रेस्पेक्ट में वेरी कर रहे हैं। तो वो चीज आपकी आ गई। अब initial value final value equate कर दो, आपका सारा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। तो इस तरह से ज्यादातर क्वेश्चंस में ये आइडिया हमारा यूज होता है। कंपैरेटिव काम करने से हमारी कैलकुलेशंस आसान हो जाती हैं। उसका तरीका यही है कि आप इस इक्वेशन में वेरिएबल्स को एक साथ लिखो, कांस्टेंट्स, अ, कांस्टेंट्स को एक साथ, अ, लिखो, वेरिएबल्स को एक साथ लिखो, और जो वेरिएबल है उसको ऐसे कंपेयर कर लो, initial value of variable is equal to final value of variable, और आपका आंसर आ जाएगा। चलो आ-, आगे और देखते हैं, ऐसे लगेगा या नहीं लगेगा। यहां पर क्या कहा गया, ये कहा जा रहा है कि equal weight of ethane and hydrogen are mixed in an empty container at 25 degree centigrade. The fraction of total pressure exerted by hydrogen. ये डाल्टन लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन है बेटा। यहां पर इन्होंने ये कहा है कि एक कंटेनर है जिसमें दो गैसेस हैं, ईथेन जिसका फॉर्मूला सी टू एच सिक्स है, दूसरा हाइड्रोजन एच टू गैस है, और कहा जा रहा है कि इक्वल वेट लिया गया है, इक्वल वेट लिया गया है और दोनों के वेट इक्वल हैं। मतलब कहने का यह है बेटा कि सी टू एच सिक्स और हाइड्रोजन गैसेस के वेट का रेशियो वन इज टू वन है, इक्वल वेट है, इसका मतलब वेट का रेशियो क्या हुआ, वन इज टू वन, ये हमें बताया जा रहा है। और कहा जा रहा है कि इस कंटेनर में जो भी टोटल प्रेशर होगा उसमें हाइड्रोजन का प्रेशर का फ्रैक्शन कितना होगा, the fraction of total pressure exerted by hydrogen. Total pressure कितना होगा ये पता नहीं, लेकिन जितना भी होगा उसमें हाइड्रोजन का हिस्सा कितना होगा, दैट फ्रैक्शन ऑफ हाइड्रोजन का प्रेशर कितना होगा, ये हमसे पूछा जाता है। तो एक बात हमें डाल्टन लॉ में पता होती है, डाल्टन लॉ में क्या पता होता है हमें, डाल्टन ने क्या बताया था हमें, उन्होंने ये बताया था कि अगर किसी कंटेनर में दो या दो से ज्यादा गैसेस एक साथ प्रेजेंट हों, दो या दो से ज्यादा गैसेस एक साथ प्रेजेंट हों, तो उस कंटेनर का टोटल प्रेशर, उस कंटेनर का टोटल प्रेशर, उस कंटेनर का टोटल प्रेशर उस कंटेनर में प्रेजेंट गैसेस के पार्शियल प्रेशर्स के सम के बराबर होता है। मतलब ए का जो भी प्रेशर होगा, बी का जो भी प्रेशर होगा, उनका सम टोटल प्रेशर के बराबर होता है। ये एक बात हमें पता है डाल्टन लॉ से। और एक स्टेटमेंट और भी है बेटा, स्टेटमेंट क्या है कि किसी भी एक गैस का, अच्छा पार्शियल प्रेशर वर्ड मैंने यहां पर यूज किया, पार्शियल प्रेशर वर्ड तब यूज किया जाता है बेटा जब एक साथ कंटेनर में दो या दो से ज्यादा गैसेस हों, तो इंडिविजुअल गैसेस के प्रेशर को एक्सप्रेस करने के लिए जो लैंग्वेज यूज होती है वो पार्शियल प्रेशर यूज होती है।
अगर कोई एक गैस ही कंटेनर में है तो वर्ड प्रेशर यूज होगा। अगर दो गैसेस कंटेनर में है, तीन गैसेस कंटेनर में है, तो word pressure of gas A, pressure of gas B, pressure of gas C की बजाय partial pressure of A, partial pressure of B, partial pressure of C use किया जाता है, जिससे हम ये बात समझ में आए कि उस कंटेनर में दो या दो से ज्यादा गैस है, ये उसका मीनिंग है। और एक स्टेटमेंट और है कि किसी भी एक गैस का पार्शियल प्रेशर, पार्शियल प्रेशर किसी भी एक गैस का, मान लेते हैं कि मैं ए का प्रेशर लिखता हूं, पार्शियल प्रेशर ऑफ ए की वैल्यू बराबर होती है total pressure into total pressure into mole fraction of that particular gas. मतलब किसी भी गैस का पार्शियल प्रेशर उस total pressure multiplied by mole fraction के बराबर होता है। और इसी को, इसको मैं पी ए लिख देता हूं और इसको आप लिख सकते हो P A upon total pressure is equals to mole fraction. Mole fraction को कैपिटल एक्स से रिप्रेजेंट किया जाता है, ऐसे लिखा जाता है। ये pressure upon total pressure is equal to mole fraction. और आप यहां पर देखो तो ये जो लिखा हुआ है इसकी लैंग्वेज होती है फ्रैक्शन ऑफ प्रेशर। इसकी लैंग्वेज क्या होती है? Fraction of pressure, fraction of pressure of A, fraction of pressure of A. मतलब कहने का यह है कि किसी भी गैस के प्रेशर का फ्रैक्शन, किसी भी एक गैस के प्रेशर का फ्रैक्शन तो उसी गैस के मोल फ्रैक्शन के बराबर होता है। <coughs> गैस का फ्रैक्शन, मोल फ्रैक्शन उस गैस के प्रेशर फ्रैक्शन के बराबर होता है। एक स्टेटमेंट ये है डाल्टन लॉ का, दूसरा स्टेटमेंट ये है, उसी का दूसरा वर्जन ये लिखा हुआ है। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है कि यहां पर इसमें हाइड्रोजन गैस के प्रेशर का फ्रैक्शन बताओ। आपसे कहा जा रहा है कि हाइड्रोजन गैस के प्रेशर का फ्रैक्शन बताओ। तो इसको देख करके आपको ये बात समझ आ रही होगी, क्या आ रही होगी आपको बात समझ? एक सेकंड में इसको हाईलाइट कर देता हूं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है, बहुत जगहों पर और भी यूज होता है। हाँ ठीक है, आ, आ जाओ, ठीक है। प्रेशर का फ्रैक्शन टोटल, अ, मोल का फ्रैक्शन ये गैसेस के लिए इक्वल होता है, वो मैंने वहां पर दिखा दिया। अब हमें यहां पर किसी तरह से अगर हाइड्रोजन गैस के मोल का फ्रैक्शन मिल जाए तो प्रेशर का फ्रैक्शन निकाल दें, वही प्रेशर का फ्रैक्शन होगा। मोल का फ्रैक्शन अगर मिल जाए तो प्रेशर का फ्रैक्शन निकल जाएगा। हमें यहां पर वेट का रेशियो दिया है, तो हम इस वेट के रेशियो से मोल फ्रैक्शन कैसे निकाल सकते हैं? आप इस वेट के रेशियो को मोल रेशियो में चेंज कर दो। इस वेट के रेशियो को बेटा <coughs> मोल रेशियो में चेंज कर दो, मोल रेशियो में इसको चेंज कर दो। कैसे चेंज कर दें मोल रेशियो में? तो वेट को मोल में कैसे चेंज किया जाता है? मोलर मास से डिवाइड करके। तो आप इन्हीं वैल्यूज में मोलर मास से डिवाइड कर दो। इथेन का मोलर मास कितना होगा? सी टू एच सिक्स, बारह दूनी चौबीस और छह तीस, और H2 का मोलर मास सबको पता ही है 2 होगा। तो आप इसमें 30 से डिवाइड कर दो और इसमें 2 से डिवाइड कर दो, और ये आप लिख सकते हो इसी को क्या लिख सकते हो, two is to thirty molar ratio, या और सिंप्लीफाई कर डालो इसको तो वन इज टू फिफ्टीन भी लिखा जा सकता है, वन इज टू फिफ्टीन। तो आपको मोल रेशियो मिल गया। मोल रेशियो का मतलब क्या होता है? मोल रेशियो का यह मतलब होता है कि अगर कंटेनर में एक मोल ईथेन है तो 15 मोल H2 होगा, ये इसका मीनिंग है। अगर कंटेनर में 2 मोल ईथेन है तो 30 मोल H2 होगा। अगर कंटेनर में 10 मोल ईथेन है तो 150 मोल H2 होगा, एंड सो ऑन आप बोल सकते हो। तो अब आपको निकालना क्या है, मोल फ्रैक्शन। तो कैसे निकालेंगे मोल फ्रैक्शन? मोल फ्रैक्शन कैसे निकलेगा हम लोगों का? <coughs> Mole fraction of hydrogen will be equal to mole of hydrogen upon total mole. Total mole का मतलब हाइड्रोजन का मोल और ईथेन का mole. <coughs> Mole of hydrogen plus mole of ethane. और मोल ऑफ हाइड्रोजन और ईथेन कितना है, जो मानना चाहो मान लो। अगर ये 1 मानते हो तो इसको 15 मानो, <coughs> ये द-, 10 मानते हैं तो इसको प-, 150 मानेंगे, इसको 100 मानोगे तो इसको 1500 मानोगे, एंड सो ऑन। मतलब उसी रेशियो में आपको वो वैल्यूज माननी होती है। तो आप इतना लंबा क्यों जाओगे, आप यही मोल मान लो जो लिखा हुआ है। और अगर इसी को हम लोग लिख लें तो ये आएगा बेटा 15 अपॉन वन प्लस 15 का मतलब पंद्रह अपॉन सोलह। इसका मतलब यही आपके प्रेशर का फ्रैक्शन होगा। प्रेशर का फ्रैक्शन का मतलब pressure of H two upon total pressure, that is pressure fraction of H two. मतलब यही आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आंसर क्या हो गया, दिल्ली। सिंपल सा क्वेश्चन, वेट रेशियो दिया था, उससे मोल रेशियो निकाला, मोल रेशियो से मोल फ्रैक्शन निकाला, और जो मोल फ्रैक्शन आया गैसेस के लिए वही उनका प्रेशर फ्रैक्शन होता है। तो आप देखो कितनी आसानी से सॉल्व कर लिया। हाँ, डाल्टन लॉ जरूर आप दोनों स्टेटमेंट याद रखना, बहुत ज्यादा फिजिकल CHEMISTRY हम लोगों के काम में आता है, हमें ये बात अच्छे से पता होनी चाहिए। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन पर आइए। आईआईटी का पूछा हुआ क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन फिर से आइडियल गैस का ही है। अगर कुछ नहीं बोला जाए तो गैस आइडियल गैस ही मानी जाती है। इसमें इन्होंने कहा है कि एक एलपीजी का सिलेंडर है जो हमारे घरों में यूज होता है, contains gas at pressure 300 kilopascal at 27 degree centigrade। मतलब कहा जा रहा है कि 27 डिग्री सेंटीग्रेड, जिसको हम लोग 300 केल्विन भी लिख सकते हैं, <clears throat> 300 केल्विन, इस समय इस गैस का जो टोटल प्रेशर है अंदर का वो 300 किलो पास्कल है। इसको आप लिख सकते हो बेटा 300 into ten to the power three, Ten to the power three pascal भी लिख सकते हो, या इसी को आप लिख सकते हो three into ten to the power five pascal, और आप इसी को चाहो तो लिख सकते हो थ्री बार। क्यों? क्योंकि एक बार की value ten to the power five pascal के बराबर होती है। कन्वर्जन भी हम लोग याद रखेंगे। इसके अलावा एक कन्वर्जन और भी याद रखेंगे, एक एटमॉस्फेयर, एक एटमॉस्फेयर लगभग 1.01325 into ten to the power five pascal के बराबर होता है। ये कन्वर्जन फैक्टर्स बहुत ज्यादा हमारे काम आते हैं, हमें याद रखने। खैर, हमें इनिशियल प्रेशर बता दिया है। आगे कहा जा रहा है the cylinder can withstand the pressure of this much, मतलब हमारा सिलेंडर इतना 1.2 point two into ten to the power six pascal pressure झेल सकता है। 1.2 point two into ten power six pascal वो झेल सकता है। मतलब अगर इस प्रेशर से ज्यादा प्रेशर सिलेंडर के अंदर हो जाए तो वो ब्लास्ट कर जाएगा, ऐसा बताया जा रहा है। और कहा जा रहा है कि the room in which cylinder is kept catches fire, मतलब जिस रूम में सिलेंडर रखा है उसमें आग लग गई, आग लग गई है तो फिर टेम्परेचर तो बढ़ेगा, और अगर टेम्परेचर बढ़ा तो यहां पर पूछा जा रहा है the minimum temperature at which the bursting of cylinder will take place, मतलब कमरे का टेम्परेचर कितना पहुंच जाए कि हमारा सिलेंडर बर्स्ट कर जाए, बर्स्ट ब्लास्ट कर जाए। मतलब <clears throat> अब सिलेंडर बर्स्ट क्या ही करेगा, तो ब्लास्ट ही करेगा जहां पर भी रखा होगा। तो हमसे ये पूछा जा रहा है कि किस टेम्परेचर पर ऐसा होगा, कितना। अब ये हमें 300 केल्विन पर प्रेशर दिया है, इसको आप इनिशियल प्रेशर, इनिशियल टेम्परेचर बोल लो, ठीक। कितना प्रेशर ये झेल सकता है। सिलेंडर की बात जब भी की जाती है तो बाय डिफॉल्ट हमेशा ये मान करके की जाती है कि सिलेंडर हमारा रिजिड कंटेनर होता है। रिजिड कंटेनर होता है का मतलब बेटा उसका वॉल्यूम कांस्टेंट होता है, फिक्स्ड वॉल्यूम होता है। आपने खुद भी सिलेंडर देखा है, आपका सिलेंडर कभी फूलता पिचकता नहीं होगा, एक रिजिड कंटेनर होगा, अच्छा खासा लोहे का होता है। तो रिजिड कंटेनर का एग्जांपल मतलब वॉल्यूम हमेशा फिक्स्ड होगा। और कन-, जिस तरह की लैंग्वेज लिखी है इसका ये मीनिंग है कि वो कन-, वो हमारा सिलेंडर बंद होगा, मतलब उसके अंदर जो भी गैस होगी उसके मोल भी कांस्टेंट ही बने रहेंगे। अब again PV is equals to nRT से अभी मैंने आपको बताया था कि जो जो चीजें आपको कांस्टेंट लग रही हो उनको एक साइड में लिख दो और जो जो चीजें वेरी कर रही हो उनको एक साइड में लिख दो। तो हमें लग रहा है वॉल्यूम कांस्टेंट है, मोल कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, तो इसको लिख सकते हैं P upon T is equals to N R upon V is equals to constant, is equals to constant. इसका मतलब यह है कि इस क्वेश्चन में टेम्परेचर वेरी कर रहा है जिसकी वजह से कंटेनर का प्रेशर वेरी कर रहा है। इसका मत और वो इस तरह से है कि P by T की वैल्यू कांस्टेंट रहेगी, तो आप यहां से लिख सकते हो P1 upon T1 is equals to P2 upon T2।
P1 upon T1 is equal to P2 upon T2। अब आपसे क्या पूछा गया है, ये पूछा जा रहा है कि टेम्परेचर कितना हो जाए कि सिलेंडर ब्लास्ट कर जाए। तो आपका सिलेंडर ब्लास्ट करने के लिए to blast the cylinder, blast करने के लिए प्रेशर कितना हो जाना चाहिए, वो दिया गया है 1.2 into ten to the power six pascal. आप इसको लिख सकते हो 12 into ten to the power five pascal. आप इसको लिख सकते हो 12 बार, 12 बार भी लिख सकते हो। मतलब आप देखो पहले प्रेशर 3 बार है, अगर उसके अंदर का प्रेशर 12 बार, 12 बार, 12 बार हो जाए तो उस, वो ब्लास्ट कर जाएगा। आपसे पूछा जा रहा है कि किस टेम्परेचर पर यह होगा, तो ये आपका फाइनल प्रेशर है और आपको फाइनल टेम्परेचर कितना हो जाएगा जिस पर यह प्रेशर अचीव होगा वो पता करना है। तो कैसे पता किया जाए, क्या करें हम लोग, आपको वहां पर लिखा हुआ है P one upon T one is equals to P two upon T two. P one कितना है 3 बार, टी वन कितना है 300 केल्विन, पी टू कितना होना है 12 बार, टी टू आपसे पूछा जा रहा है, इसको आप उड़ाओगे तो 4 आएगा और टी टू की वैल्यू 4 इंटू थ्री हंड्रेड का मतलब 1200 केल्विन आपका आंसर आ जाएगा। <clears throat> हाँ, एक बात ये नोटिस करना कि जब भी हम ऐसी इक्वेशन को यूज करते हैं तो प्रेशर की वैल्यू रखते समय सेम यूनिट में रखनी चाहिए, यूनिट का ख्याल रखना चाहिए। क्योंकि ये कंपैरेटिव डिस्कशन है तो आप यूनिट कोई सी भी चूज कर सकते हो, लेकिन जो चूज इधर करना वही चूज इधर भी करना। मतलब अगर प्रेशर इधर बार में लिखा है तो इधर भी बार में ही होना चाहिए, अगर इधर पास्कल में तो इधर भी पास्कल में होना चाहिए, अगर इधर एटमॉस्फेयर में तो इधर भी एटमॉस्फेयर में ही होना चाहिए। मतलब इस बात का हमें ख्याल रखना होता है, ठीक। और इस तरह से हम फाइनल टेम्परेचर कितना होगा ये निकाल ले जाते हैं। तो इसका मतलब हमारा आंसर 1200 केल्विन आया है। और इसमें हमसे पूछा गया है, आप देखो यहाँ पर डिग्री सेंटीग्रेड में आंसर, अगर खुश हो कि यही आंसर आपने 1200 इंटीजर टाइप का क्वेश्चन है और आपको इंटीजर दिखाई पड़ा, हाँ 12 आ गया, 1200 आ गया, और आपने 1200 फिल किया और खुश कि भैया मेरा ये क्वेश्चन तो बिल्कुल सही है, और आप देख रहे हो कि क्या हो गया, डिग्री सेंटीग्रेड में आंसर नहीं आएगा। डिग्री सेंटीग्रेड में कितना आएगा, तो 1200 में आपको 273 माइनस करना पड़ेगा, तो 10 में से 3 गए 7, 9 में से 7 गए 2, 1 में से 2, 11 में से 2 गए 9। तो आपका जो आंसर है वो है 927 डिग्री सेंटीग्रेड, 927 डिग्री सेंटीग्रेड। इन बातों का ख्याल हमें रखना होता है, ठीक। <clears throat> चलो ये अभी पिछले साल का ही क्वेश्चन है, आप देख लो। बहुत ज्यादा मुश्किल क्वेश्चंस गैसेस स्टेट में नहीं होते अगर हम प्रॉपर लैंग्वेज के साथ में चैप्टर को पढ़ते हैं तो। सिर्फ क्वेश्चंस का पैटर्न एक ही जैसा है, ले दे करके आइडियल गैस में न्यूमेरिकल्स में PV equals to NRT ही यूज हो रही होती है हमेशा। अब आपको उसमें देखना होता है कि आपकी क्या चीज वेरिएबल है, क्या चीज कांस्टेंट है, बस खट से क्वेश्चन सॉल्व। चलो अगले क्वेश्चन पर आ जाओ जल्दी से। अगला क्वेश्चन फिर से डाल्टन लॉ का ही है। इसमें कहा गया है कि 0.5 mole of gas A, X mole of gas B exert a pressure of 200 pascal in a container of volume. मतलब पास्कल एसआई सिस्टम में यूनिट होती है प्रेशर की, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर को ही पास्कल बोला जाता है। अब आर की वैल्यू हमें बता दी जा रही है और कहा जा रहा है, मतलब कहा जा रहा है कि एक कंटेनर है जिसमें दो गैसेस हैं ए और बी। ए के मोल्स आपको बताए जा रहे हैं बेटा 0.5 मोल है और बी के मोल्स आपको बताए जा रहे हैं एक्स मोल्स, <clears throat> एक्स मोल है। और इन दोनों गैसेस की वजह से जो टोटल प्रेशर लग रहा है वो 200 पास्कल है, 200 पास्कल है। तो टोटल प्रेशर का डेटा आपको दिया है और एक्स की वैल्यू पूछी जा रही है। तो आप यहां से ये कह सकते हो कि टोटल मोल कंटेनर में कितने हैं, total mole of gas container में कितने हैं, तो वो होगा 0.5 प्लस एक्स, 0.5 प्लस एक्स मोल। और गैसेस के बारे में आप एक बात नोटिस कर सकते हो कि गैसेस का जो बिहेवियर है वो केवल और केवल उनके अमाउंट पर डिपेंड करता है। मतलब कहने का ये है कि गैसेस का जो प्रेशर एक्सर्ट करती हैं गैसेस, वो उनके मोल्स पर डिपेंड करती हैं, उनकी आइडेंटिटी पर डिपेंड नहीं करती। मतलब गैस ए का एक मोल जितना प्रेशर लगाएगा, गैस बी का एक मोल भी उतना ही प्रेशर लगाएगा, क्योंकि सभी गैसेस के बिहेवियर एग्जैक्टली सेम होते हैं। गैसेस की आइडेंटिटी पर गैसेस के बिहेवियर डिपेंडेंट नहीं है। अगर हम आइडियल गैस की बात कर रहे हैं ऑब्वियसली, तो अगर रियल गैस की बात कर रहे हैं तो फिर वहां ये स्टेटमेंट गलत हो जाता है, लेकिन अभी डिस्कशन आइडियल का ही चल रहा है तो यहां पर यह बात हम नोटिस कर सकते हैं। <clears throat> इसका मतलब ये है कि कंटेनर का जो भी टोटल प्रेशर होगा वो कंटेनर में टोटल मोल की वजह से डिसाइड होगा। हमें टोटल प्रेशर दिया है और वॉल्यूम बताया, टेम्परेचर बताया और एक्स की वैल्यू पूछा है, तो आप सिंपली क्या करना है, PV is equals to nRT लगा दो। आपको टोटल प्रेशर दिया है 200 पास्कल, तो वॉल्यूम ऑफ कंटेनर दिया है 10, आप यहां टोटल मोल लिख दो, वो वैल्यू है 0.5 plus x into R into temperature आपको दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है टेम्परेचर भैया, कहाँ गया टेम्परेचर, हाँ ये है 1000 केल्विन, 1000 केल्विन।
और सीधे आपका x की वैल्यू आ जाएगी। मतलब आपको ये नहीं सोचना अरे यार वो तो B गैस है, ये तो A गैस है और दोनों के पार्शियल प्रेशर्स निकालें फिर उससे सॉल्व, कुछ नहीं सोचना है। आप एक बात हमेशा याद रखो कि कोई भी गैस हो वो उसका बिहेवियर हर दूसरी गैस के जैसा ही होता है, चाहे हाइड्रोजन हो, चाहे ऑक्सीजन हो, चाहे नाइट्रोजन हो, चाहे कार्बन डाइऑक्साइड हो। अगर इनके मोल्स फिक्स कर दिए गए तो इनके प्रेशर्स या बाकी जो भी प्रॉपर्टीज हम लोग पढ़ रहे हैं वो फिक्स्ड ही होते हैं। हमें इस बात से मतलब नहीं है कि वो एच टू है तो कुछ अलग कहानी बनेगी, ओ टू है तो वो कोई नई कहानी बना रही होगी, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ठीक, तो अब हम लोग ये काम कर सकते हैं। अब आप देखो तो यहाँ पर दो और एक तीन जीरो उड़ा दो और यहाँ से भी तीन जीरो उड़ा दो तो आपका काम आसान हो गया। और आर को इधर लेके आ जाओ तो two by R is equal to point five को आप वन बाई टू लिख दो प्लस एक्स, तो एक्स की वैल्यू आपकी आएगी two by R minus one by two का मतलब four minus R upon two R. Actually मैंने उस फॉर्मेट में इस क्वेश्चन का आंसर लाए हैं जिस फॉर्मेट में हमें ऑप्शन दिए गए हैं। तो आपका आंसर अगर चेक करो तो आंसर बॉम्बे है। <clears throat> बॉम्बे मतलब ये क्वेश्चन मैंने इसलिए लिया था बेटा जिससे मैं ये बात बोल सकूं कि गैसेस का बिहेवियर गैसेस की आइडेंटिटी पर डिपेंड नहीं करता। गैसेस का बिहेवियर का मतलब गैसेस जो प्रेशर लगाती हैं, गैसेस जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई करती हैं, गैसेस का जो टेम्परेचर होता है वो उनकी आइडेंटिटी पर डिपेंड नहीं करता, वो केवल उनके नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पर या नंबर ऑफ मोल्स पर ही डिपेंडेंट होता है। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। <clears throat> अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? हाँ, इस टाइप का बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है और बच्चे काफी ज्यादा परेशान होते हैं। बड़ा सिंपल क्वेश्चन होता है लेकिन फिर भी ऐसी कहानी लिखी होती है कि बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं। इन्होंने कहा है कि टू क्लोज्ड बल्ब, बल्ब का मतलब वेसल है, of equal volume containing an ideal gas initially at pressure Pi, initial pressure, and temperature T1 are connected through a narrow tube of negligible volume as shown in the figure below. मैं फिगर यहाँ पर लिखा नहीं है तो मैं बता दे रहा हूँ फिगर कहाँ पर है। देखो फिगर बनाने में तो वैसे भी मुझको बहुत अच्छा लगता है, मेरा फिगर बहुत मेंटेन्ड है, आपको पता नहीं है, आप देखता तो हाईली मेंटेन्ड फिगर है। फिगर पे तो काफ़ी मैं कॉन्शियस रहता हूँ। कहाँ गया? हाँ ठीक है, और इसको आप ऐसे कुछ जोड़ लो, ये कुछ ऐसा है। उम्मीद है कि आपको ये फिगर अच्छा लगा होगा। इसको मैं थोड़ा और अच्छा कर लूँ। ये यहाँ से खुला हुआ है, ये यहाँ से ये खुला हुआ है, ऐसा कुछ है। ठीक, यहाँ पर इन्होंने बोला है, क्या बोला है कि दो वेसल हैं, इसको कनेक्ट किया है नैरो ट्यूब से, दोनों के वॉल्यूम इक्वल है बेटा, दोनों के प्रेशर इनिशियली सेम है।
दोनों का टेम्परेचर इनिशियली सेम है और दोनों में आइडियल गैस है, यहाँ भी गैस है, यहाँ भी गैस है, ऐसा बताया जा रहा है। ये आपका डायग्राम है इस क्वेश्चन का, दोनों का वॉल्यूम, प्रेशर, टेम्परेचर सेम है। तो आप ये भी कह सकते हो कि दोनों पार्ट में, दोनों वेसल्स में, दोनों बल्ब में जो मोल ऑफ गैसेस होंगी वो इक्वल ही होगी, कह सकते हो आप इक्वल ही होगी। अब ये कहा जा रहा है, इन्होंने क्या किया है कि the temperature of one of the bulb is raised to T two, मतलब एक बल्ब का टेम्परेचर इन्होंने टी वन से बढ़ा करके टी टू कर दिया, <clears throat> ऐसा कर दिया। तो पूछा जा रहा है कि फाइनल प्रेशर कितना हो गया होगा ये बताओ। तो जैसे अभी आपको इनिशियली ये दिखाई पड़ रहा है कि दोनों साइड में गैसेस के प्रेशर इक्वल हैं, दैट इज इनिशियल प्रेशर। अब अगर टेम्परेचर बदला गया तो एक साइड मान लो बढ़ाया गया, तो जिधर टेम्परेचर बढ़ेगा उधर गैस का प्रेशर बढ़ना लग जाएगा। क्यों बढ़ने लग जाएगा? क्योंकि वॉल्यूम कांस्टेंट है, और अगर हम ये माने कि मोल भी कांस्टेंट है और वॉल्यूम भी कांस्टेंट है तो टेम्परेचर बढ़ने से प्रेशर बढ़ेगा, और अगर प्रेशर बढ़ा तो फिर दूसरे साइड प्रेशर कम है और इधर साइड ज्यादा है, तो गैसेस की कैरेक्टरिस्टिक होती है कि गैसेस हमेशा हायर प्रेशर से लोअर प्रेशर की तरफ मूव करेंगी। मतलब अगर मैं ये मान रहा हूं कि T2 की वैल्यू T1 से ज्यादा है तो गैसेस इधर से फिर इधर की तरफ मूव करती हुई दिखाई पड़ेंगी, और अगर ऐसा होगा तो उसका रिजल्ट ये होगा कि यहां पर गैस के मोल बढ़ेंगे, तो यहां पर जो गैस का प्रेशर अभी आपको दिख रहा है वो बढ़ने लग जाएगा because of increase in number of mole of gas. ठीक, और <clears throat> यहां पर जो टेम्परेचर बढ़ने की वजह से प्रेशर बढ़ा था वो कुछ मोल इधर की तरफ ट्रांसफर होने की वजह से कुछ घटेगा, और कहानी कुछ इस तरह की होगी, फाइनल सेटलमेंट कुछ इस तरह का होगा कि दोनों गैस तब तक मूव करेगी जब तक दोनों साइड का प्रेशर इक्वल ना हो जाए। मतलब कहने का यह है कि अगर ये बढ़कर के पी फाइनल पर रुका तो बेटा ये भी बढ़ करके पी फाइनल पर ही रुकेगा। मतलब फाइनली दोनों साइड का प्रेशर तो सेम होना ही है, फाइनली दोनों साइड का प्रेशर सेम होगा तभी ये इक्विलिब्रियम री एस्टैब्लिश होगा, अदरवाइज गैस मूव करती रहेगी, और वो फाइनल प्रेशर ही हमसे पूछा जा रहा है। अब बात आती है कि इसको सॉल्व कैसे किया जाए। तो अगर आप पूरा प्रोसेस देखो तो पूरे प्रोसेस में आपको ये दिखाई पड़ेगा कि जो गैस के टोटल मोल्स हमने इनिशियली ले रखे हैं यहां पर और यहां पर मिला करके, बाद में भी टोटल मोल उतने ही बने रहेंगे क्योंकि कंटेनर के अंदर ही मोल है, कंटेनर के अंदर ही मोल है। तो आप इनिशियल मोल को फाइनल मोल से इक्वेट कर दो, मतलब mole initial is equals to mole final.
आपका काम हो जाएगा, क्योंकि मोल कांस्टेंट है तो उस कांस्टेंट वैल्यू को हम इक्वेट कर दे रहे हैं। अब इनिशियल मोल कितने हैं, कितने थे, तो इस पार्ट में अलग निकाल लो, इस पार्ट में अलग निकाल लो, या फिर आप पूरे कंटेनर दोनों वेसल को मिला करके पूरे पार्ट में हर जगह प्रेशर सेम था, हर जगह टेम्परेचर सेम था और वॉल्यूम आपको पता है, तो आप पूरे पार्ट के लिए मोल एक साथ निकाल सकते हो। और वो मोल होंगे कितने, पीवी अपॉन आरटी से निकाल दो। और पीवी अपॉन आरटी मतलब इनिशियल प्रेशर कितना है, पीआई, इनिशियल वॉल्यूम कितना है गैसेस का, तो टू we, to we कैसे, V plus V, two V, total volume two V है, अपॉन टेम्परेचर कितना है टी वन, तो आर टी वन, मतलब इनिशियल मोल आपके कितने हुए वो आपने इससे निकाल दिया पीवी अपॉन आर टी से। अब इसी तरह से फाइनल मोल निकालो, तो जब आप फाइनल मोल निकालने जाओगे बेटा तो उस समय आप पूरे कंटेनर के लिए एक साथ PV equals to NRT नहीं लगा पाओगे। क्यों नहीं लगा पाओगे? उसका रीजन ये है कि एक पार्ट का टेम्परेचर T1 है और दूसरे पार्ट का टेम्परेचर T2 है, मतलब अगर दोनों पार्ट्स में टेम्परेचर T1 T2 अलग-अलग है तो आप पूरे सिस्टम के लिए एक साथ PV equals to NRT apply नहीं कर सकते, क्योंकि अगर किसी ने अगर ये गलती करी कि नहीं नहीं लगा देते हैं यार, कुछ नहीं हो रहा, कोई नहीं देख रहा, लगा लो लगा लो, तो फिर उसका रिजल्ट ये होगा कि आप PV equals to NRT लगाने जाओगे तो मान लो P की जगह आप P फाइनल रख दोगे, ठीक है चलो मान लिया, V की जगह टू वी रख दोगे, चलो वो भी मान लेते हैं, T R और T की जगह क्या रखोगे, T1 रखोगे या T2 रखोगे, T1 रखोगे या T2, तो हाँ तो फिर बात आई, हाँ यार ये तो है, एक काम करें एवरेज रख लेंगे, तो फिर आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, मतलब उससे आंसर आपका नहीं आ रहा, मतलब कुछ भी नहीं कर सकते। ये क्वेश्चन इस यही चीज दिखाने के लिए मैंने किया, लिया था कि PV equals to NRT हम कब लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते। तो आप पूरे सिस्टम के लिए नहीं लगा पाए, फिर क्या करोगे, फिर क्या करोगे, आप अलग-अलग दोनों पार्ट्स के लिए लगा लो। यहां टेम्परेचर फिक्स्ड है that is T one, pressure fix हो चुका है that is P final, volume fixed है दैट इज वी, तो मोल निकालने के लिए PV equal to NRT लगा दो। सिमिलरली यहां पर PV equal to NRT लगा के मोल निकाल सकते हो, दोनों पार्ट्स में जो मोल्स आएंगे उनको ऐड कर दो तो आपके टोटल मोल्स आ जाएंगे, क्योंकि हैं तो यही भैया, गए तो कहीं है नहीं कि निकल लिए हो, बंद तो है ही कंटेनर। तो आप करो क्या, यहाँ पे मैं लिख देता हूं, फर्स्ट पार्ट में जो मोल्स होंगे बेटा वो होंगे P final into first part का volume upon R into T one, plus second part में मोल्स होंगे P final into V upon R into T two, upon R into T two, और इस तरह से आपने मोल को इक्वेट कर दिया। <clears throat> अब अगर मोल इक्वेट हो गए तो अब इसको सिंप्लीफाई कर दो, तो अगर आप देखो तो आपका वॉल्यूम वाला टर्म तोड़ गया, दोनों साइड से, और आपका आर वाला टर्म भी उड़ जाएगा, आर वाला टर्म भी उड़ जाएगा। और इधर क्या बचा, two times P initial upon T one is equals to, आप यहां से पी फाइनल कॉमन ले लो, तो पी फाइनल अगर कॉमन लोगे तो यहां पर बनेगा बेटा one upon T one plus one upon T two. आप एलसीएम लेके लिखो तो आपका ये बनेगा T one plus T two upon T one into T two, upon T one into T two. और अगर आप ध्यान दे रहे हो तो आप यहां से टी वन और यहां से टी वन उड़ा दो और बाकी चीजों को उठा के इधर लिख दो। तो बाकी चीजों को उठा के इधर लिखते हैं तो ये आएगा two times P initial into T two upon T one plus T two is equals to P final. ये आपका इस क्वेश्चन का आंसर आ गया, हो गया। आप ऑप्शन चेक करो, two P initial into T one, नहीं टी वन नहीं, two P initial to T two, ये वाला आपका करेक्ट आंसर है। बॉम्बे, बॉम्बे आपका करेक्ट आंसर है। जो आइडिया मैं क्वेश्चंस के साथ बता रहा हूं बेटा वो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। आप उन बातों को बारीकियों से ध्यान में रखो, आपके क्वेश्चन बड़े आराम से सॉल्व हो जाएंगे। एक्चुअली मैं बोलते समय इस बात का ख्याल रख रहा हूं कि आपकी इश्यूज कहां पर आते हैं, आप क्या गलतियां करते हो, उसको बचाने की मैं कोशिश कर रहा हूं। तो आप ध्यान से सुनते रहो और उनको सीखते रहो। लैंग्वेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है CHEMISTRY में, स्पेशली फिजिकल CHEMISTRY में। कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि फिजिकल CHEMISTRY गणित है। बहुत बेवकूफ़ किस्म के लोग होते हैं जिनको लगता है कि फिजिकल CHEMISTRY का मतलब मैथ्स है, मैथ्स सीख लो तो CHEMISTRY हो गई, जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और आईआईटी इस बात को बहुत अच्छे से जानता है। और अगर आप पेपर उठा के देखो तो वहां पर अब जिस तरह के क्वेश्चंस आते हैं ये वही लोग कर सकते हैं जिसने फिजिकल CHEMISTRY में लैंग्वेज पर फोकस किया है, लैंग्वेज के साथ CHEMISTRY को पढ़ा है, फिजिकल CHEMISTRY को गणित नहीं समझा है, क्योंकि फिजिकल CHEMISTRY CHEMISTRY है, गणित नहीं है। और CHEMISTRY बता पाना थोड़ा मुश्किल काम होता है, वो थोड़ा एक्सपीरियंस से आता है। <clears throat> तो उस पर अगर आप फोकस रहोगे तो आपका बहुत अच्छा स्कोर आएगा। अगर आपने फॉर्मूलों को रट के काम चलाने की कोशिश की है तो फिजिकल CHEMISTRY में अब जिस तरह का ट्रेंड चलता है वो फाइटिंग है, मतलब वो आसान नहीं होता। इसलिए आप लैंग्वेज पर एक एक छोटी छोटी, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा कुछ स्पेशल, बहुत टफ टफ सी बातें, कुछ भी नहीं है। जो सबसे आसान चीज़ हो सकती बस वही आपको जाननी, मुश्किल चीज़ तो आपको जाननी ही नहीं है। आप बेसिक्स पर फोकस्ड रहो, आप एनसीईआरटी पर ही फोकस रहो, आप बड़े अच्छे से अपना काम कर ले जाओगे। अफसोस कि लोग इस बात को समझते नहीं, कि वो लोग सोचते हैं कि नहीं नहीं बहुत टफ टफ चीज़ें पढ़ लें, बहुत अच्छे अच्छे फॉर्मूले याद कर लें, खूब डेरिवेशंस कर लें, तो कुछ नहीं होता। ये सब चीज़ों की ज़रूरत ही नहीं। आप पेपर उठा के देखो, बारीकी से एनालाइज करो तो आपको ये बात दिखाई पड़ेगी कि भैया ये तो बहुत आसान सी चीज़ें हैं।
आप बस जो सिंपल सी चीजें, जो छोटी-छोटी बातें, उसमें क्लेरिटी रखो। क्लेरिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लोग वहीं पर मिस करते हैं, गलतियां करते हैं, जिसकी वजह से अटक जाते हैं। आप इस बात का ख्याल रखो बस, और कुछ भी नहीं। अच्छा चलो अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा? हम्म, ये ग्राहम्स लॉ पर बेस्ड क्वेश्चन है। ग्राहम्स लॉ पर, ग्राहम्स लॉ क्या था बेटा, क्या पढ़ते हैं हम लोग? ग्राहम, ग्राहम ने क्या बताया था? ग्राहम्स लॉ ऑफ डिफ्यूजन या इफ्यूजन। उन्होंने कहा था कि गैसेस का रेट ऑफ इफ्यूजन, मतलब गैसेस कितनी तेजी से इफ्यूज करती है कि स्मॉल होल से बाहर आती हैं या गैसेस आपस में मिक्स करती हैं, रे, उनके डिफ्यूजन या इफ्यूजन का rate, rate of effusion, rate of effusion, effusion is inversely proportional to उनके मोलर मास का स्क्वायर रूट या इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू उनकी डेंसिटी का square root, inversely proportional to density का स्क्वायर रूट। गैसेस के लिए PV equals to nRT या उसी की जगह हम लोग की इक्वेशन आती है PM is equals to DRT, मतलब डेंसिटी मोलर मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। तो उसके बेसिस पर ये दोनों स्टेटमेंट लिखे जा सकते हैं। मतलब रेट ऑफ इफ्यूजन गैसेस के मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है स्क्वायर रूट के, और उनके प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब जिस गैस का प्रेशर ज्यादा होगा वो ज्यादा तेजी से बाहर निकलती है, ज्यादा तेजी से इफ्यूज होती है, ऐसा हमें देखने को मिलेगा। अब उसी पर बेस्ड ये क्वेश्चन था। इन्होंने ये कहा है कि अगर किसी एक सिलेंड्रिकल ट्यूब, अगर एक सिलेंड्रिकल ट्यूब में एक एंड से अमोनिया गैस, NH3 गैस और दूसरे एंड से HCl गैस पास की जाए, <clears throat> गैस पास करने की बात कर रहे हैं, खैर, a bottle of dry ammonia and a bottle of dry HCl connected through a long tube are opened simultaneously at both ends, then the white ammonium chloride ring first formed will be। मतलब बेसिकली अमोनिया अपने आप में एक बेस है, HCl अपने आप में एक एसिड है। जहां ये दोनों गैसेस फर्स्ट टाइम मिलेंगी, जहां ये इधर की तरफ से अमोनिया आगे बढ़ेगी टुक टुक टुक, इधर की तरफ से HCl आगे बढ़ेगा टुक टुक टुक, और कहीं पर पहली बार ये दोनों मिलेंगी और जहां पे मिलेंगी वहां पर रिएक्शन होगी, अमोनियम क्लोराइड बनेगा, और जो अमोनियम क्लोराइड बनता है वो उसका व्हाइट फ्यूम बनता है, मतलब व्हाइट कलर की एक रिंग फॉर्म हो जाएगी जहां पर भी ये काम होगा। तो वो पूछा जा रहा है, मान लो कि मैंने यहां पर दिखाया वो व्हाइट फ्यूम यहां पर देखने को मिला, ये यहाँ पर बना। तो ये आपसे पूछा जा रहा है कि वो जहाँ पर भी व्हाइट फ्यूम बनेगा सबसे पहली बार वो ऑप्शन बताओ। तो at the end, at the centre of the tube, near the hydrogen chloride, near the ammonia bottle, near throughout the length. मतलब कहने का ये है, बेसिकली होगा क्या कि एक अमोनिया इधर से मूव कर रही, इधर से HCl मूव कर रही, और जो जितना कम डिस्टेंस ट्रेवल कर पाएगी गैस उधर की तरफ ही हमारा रिंग बनता हुआ देखने को मिलेगा। जो जितना ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर लेगी वो उतनी दूर हमारा रिंग फॉर्म होता हुआ दिखाई पड़ेगा। मतलब हमें यहाँ पर इस बात का आंसर करने के लिए दोनों के रेट ऑफ डिफ्यूजन का आइडिया लगाना है। बेसिकली रेट ऑफ इफ्यूजन या रेट ऑफ डिफ्यूजन से हम ये भी बोल सकते हैं कि जिस मॉलिक्यूल की रेट ऑफ इफ्यूजन ज्यादा होगा उसकी स्पीड भी ज्यादा होगी, मतलब वो ज्यादा दूरी तक ट्रेवल कर पाएगी। मतलब कहने का यह है कि रेट ऑफ इफ्यूजन से हम डिस्टेंस ट्रेवल्ड को भी रिलेट कर सकते हैं। मतलब rate of effusion is directly proportional to distance travelled by molecule. और इसके बेसिस पर अगर हम लोग बात करें तो rate of effusion of ammonia upon rate ammonia upon rate of diffusion of HCl can be written as distance traveled by distance traveled by ammonia upon distance traveled by distance traveled by HCl, ऐसे बोल सकते हैं। और यहाँ से ये आप बोल सकते हो this will be equal to under root of molar mass of HCl upon molar mass of ammonia. ये रिजल्ट आपका सामने आएगा, मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। मतलब कहने का ये है कि जो हल्की गैस होगी उसके मॉलिक्यूल ज्यादा दूरी तक ट्रेवल कर जाते हैं, जो हेवियर गैस होती है वो कम दूरी तक ट्रेवल कर पाएँगे। और अगर आप मोलर मासेस देखो तो अमोनिया का मोलर मास होता है बेटा 14 प्लस 3 17, और HCl का मोलर मास होता है कितना 1 प्लस 35.5, 1 प्लस 35.5 का मतलब 36.5। किसका मोलर मास ज्यादा है? हाँ, HCl का ऑब्वियसली। मतलब कौन कम डिस्टेंस, जो मोटा आदमी होगा वो थोड़ा कम ट्रेवल कर पाएगा, जो दुबला पतला होगा वो ज्यादा दूरी तक ट्रेवल कर जाएगा। तो कहानी वैसे ही दिख रही है। तो इसका मतलब हल्का कौन है? HCl नहीं, अमोनिया। अमोनिया हल्का है, इसका मतलब अमोनिया ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा इन कंपैरिजन टू HCl। तो इसका मतलब व्हाइट फ्यूम या रिंग आपको कहाँ देखने को मिलने वाली है? वो HCl के पास मिलने वाली है। एक्चुअली HCl के पास मिलने वाली है, क्योंकि अमोनिया ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल कर चुका होगा और HCl बेचारा भारी होने की वजह, वजह से कम डिस्टेंस ट्रेवल कर पाएगा। इसका मतलब आपका करेक्ट आंसर होगा Bombay, near the HCl bottle, HCl bottle की तरफ रिंग बनता हुआ देखने को मिलेगा। तो इस तरह से इसको कंपेयर कराया जाता है। इसमें ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि अगर total length of the tube suppose 1 metre है तो बताओ कि किस लेंथ पर, इस एंड से कितनी डिस्टेंस पर ये व्हाइट फ्यूम देखने को मिलेगा। तो आप इसी रिलेशन से मान लो कि इतनी टाइम में distance travelled by ammonia x है, तो बाकी की डिस्टेंस ट्रेवल्ड हो जाएगी बाय HCl, और आप ये वैल्यू यहाँ पुट करके इक्वेशन को सॉल्व करके आंसर निकाल सकते हो। हालांकि आपको ये बात दिखाई पड़ रही होगी कि कैलकुलेशन गंदी है, इसीलिए कोशिश की जाती है कि हम कैलकुलेशन अवॉइड करवा पाएँ, तो इसलिए ऐसे क्वेश्चन अब बनने लगे हैं। लेकिन पहले का क्वेश्चन है, अभी ऐसा क्वेश्चन भी पूछा जा चुका है, तो वो हमें उसके लिए प्रिपेयर्ड रहना है। मतलब कैलकुलेशन तो हमारी अच्छी होनी ही चाहिए, अब उससे हम नहीं बच सकते। अच्छा, अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगले क्वेश्चन में लिखा है according to kinetic theory of gas for a diatomic molecule, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। काइनेटिक थियरी ऑफ गैसेस हम लोगों को एक थियरी बताई गई है जिस पर based PV is equals to nRT equation derive की जाती है। एक तो लॉस का कॉम्बिनेशन से PV is equals to nRT निकल आती है, इसके अलावा काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैस एक थ्योरेटिकल अटेम्प्ट है to derive PV is equals to nRT। ये आपको फिजिक्स में भी डेरिवेशन देखने को मिलता है, CHEMISTRY में तो डेरिवेशन इन्वॉल्व नहीं है, लेकिन इस थ्योरी को डेवलप करने में कुछ बातें पॉस्टुलेट्स हमने मान रखे हैं या एजम्पशन हमने मान रखे हैं। मानने की जरूरत इसलिए पड़ती है कि जो चीज़ हमें दिख नहीं रही है उसको हम मान लेते हैं। अगर वो वैसा बिहेवियर जो इस तरह का है हमारे मानने से सेटिस्फाई हो जाए तो हम मान लेते हैं। तो इसी तरह से काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस में कुछ बातें मान ली गई हैं बेटा, और उसके बेसिस पर डेरिवेशन किया गया। तो हम लोग डेरिवेशन में नहीं जाएंगे, लेकिन हमें ये बात याद रखनी है कि पॉस्टुलेट क्या थे, जिसमें जैसे अगर मैं रिकॉल कराऊं तो एक पॉस्टुलेट था कि गैसियस मॉलिक्यूल किसी भी कंटेनर में अगर आइडियल गैस है तो उन गैस के जो मॉलिक्यूल्स होंगे वो लगातार लगातार कंटिन्यूअसली रेंडमली मूव करते रहते हैं, मतलब कोई आराम नहीं करेगा, सब लोग मूव करते रहेंगे रेंडमली। रेंडमली कहने का मतलब ये है कि जब ये मूव करेंगे तो कोई प्रेफर्ड डायरेक्शन नहीं होगी, मतलब कोई परेड जैसा कुछ नहीं हो रहा होगा, जिसका जिधर मन आ रहा होगा वो रेंडमली मूव करेगा। ऐसा हमने माना है कि ऐसा होता होगा, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जब भी ये मूव करते हैं तो हर एक मॉलिक्यूल ऑफ गैस हमेशा स्ट्रेट लाइन में मूव करता है।
हर एक मॉलिक्यूल स्ट्रेट लाइन में मूव करता है, हम ऐसा मानते हैं। हमें दिखाई नहीं पड़ा है, दिखाई पड़ेगा भी नहीं, क्योंकि एक मॉलिक्यूल को नेकेड आई से देख पाना पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि बहुत स्मॉल साइज है तो दिखा नहीं है, लेकिन हम ऐसा मानते हैं। क्यों हम ऐसा इसलिए मानते हैं क्योंकि दारू तो हमने पिलाई नहीं उसको कि दारू पी के लहरा रहा हो, तो उसी उम्मीद है, यही है कि वो स्ट्रेट लाइन में ही चलता होगा, हम ऐसा मानते हैं। और उसके चलने की डायरेक्शन बदल जाएगी अगर वो किसी दूसरे मॉलिक्यूल से टकरा जाए, मतलब तब तक उसकी चलने की डायरेक्शन नहीं बदलेगी जब तक वो किसी दूसरे मॉलिक्यूल से टकरा नहीं जा रहा है। और अब जो भी कंटेनर में मॉलिक्यूल्स हैं वो लगातार मूव कर रहे हैं, स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहे हैं, मूव करते हुए आपस में कलाइड कर रहे हैं, और जो कोलिजन्स हैं उनके वो परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होते हैं। परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन होते हैं, कहने का मतलब है बेटा कि दो मॉलिक्यूल जब आपस में टकराते हैं तो किसी भी तरह की एनर्जी का लॉस नहीं होता, किसी भी तरह की एनर्जी लॉस नहीं होता, परफेक्टली इलास्टिक कोलिजन वहां पर होता है, हम ऐसा मानते हैं। होता होगा पता नहीं, हम ऐसा मानते हैं क्योंकि हमें ऐसा लग नहीं रहा है कि होता होगा। इसके अलावा जब भी कंटेनर में मॉलिक्यूल्स हैं तो इन मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी भी तरह का इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन नहीं होता। इंटरमोलिकुलर इंटरेक्शन का मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में आपस में कोई अट्रैक्शन रिपल्शन नहीं होता, हमेशा मॉलिक्यूल इंडिपेंडेंटली और पूरी तरह से फ्री होके घूमते हैं। मतलब अगर गैस आइडियल गैस है तो वहां पर हम ये मानते हैं कि all molecules are moving randomly independently, there is no intermolecular interaction among gaseous molecule. इसके अलावा एक और पॉस्टुलेट ये है कि किसी भी कंटेनर में जो गैसियस मॉलिक्यूल हैं उनका साइज क्योंकि बहुत ही ज्यादा छोटा होता है, इसलिए हम ऐसा मानते हैं कि जो गैसियस मॉलिक्यूल हैं कंटेनर में वो कोई वॉल्यूम ऑक्यूपाई नहीं करता। गैसियस मॉलिक्यूल कोई वॉल्यूम ऑक्यूपाई नहीं करता, मतलब गैसियस मॉलिक्यूल का वॉल्यूम कंटेनर के टोटल वॉल्यूम के कंपैरिजन में निग्लिजिबल होता है। मैं यहां पर एक बात बोल दूं, जैसे जब हम वॉल्यूम ऑफ गैसेस की बात करते हैं तो वहां दो लैंग्वेजेस होती हैं बेटा, जिसमें अक्सर बच्चे कंफ्यूज होते हैं। एक लैंग्वेज है वॉल्यूम ऑफ गैस और दूसरी लैंग्वेज है volume of gaseous molecule. Volume of gas, volume of gaseous molecule. अंतर क्या है दोनों में? वॉल्यूम ऑफ गैस हमेशा इसका मीनिंग होता है the volume of container in which that gas is present. मतलब जिस कंटेनर में गैस प्रेजेंट है उस कंटेनर का जो भी वॉल्यूम होगा उसी को गैस का वॉल्यूम बोलते हैं। गैस की ये प्रॉपर्टी होती है कि गैस को जिस वॉल्यूम में रखो वो पूरा वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर लेती है, क्योंकि वो पूरे वॉल्यूम में फैल जाती है।
लेकिन अगर बात की जा रही है वॉल्यूम ऑफ गैसियस मॉलिक्यूल की, इसका मतलब यहां पर जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके इंडिविजुअल वॉल्यूम्स की बात की जा रही है। और in case of ideal gas हम ऐसा मानते हैं कि इनके इंडिविजुअल वॉल्यूम्स जीरो होते हैं, निग्लिजिबल होते हैं। मतलब अगर गैस आइडियल है तो उन गैसियस मॉलिक्यूल के वॉल्यूम निग्लिजिबल होंगे, जीरो होंगे। ठीक, इसके अलावा ये इसके अलावा एक अजम्पशन और है कि मॉलिक्यूल जब मूव कर रहे होते हैं तो इन मॉलिक्यूल्स की अपनी कुछ काइनेटिक एनर्जी होगी जिसको हम ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी बोलते हैं। ट्रांसलेशनल का मतलब आगे पीछे मूव करना, मॉलिक्यूल का आगे पीछे मूव करना। जैसे मॉलिक्यूल का मोशन एक ट्रांसलेशनल मोशन होता है, ऐसे ही रोटेशनल मोशन होता है, ऐसे ही वाइब्रेशनल मोशन, मतलब अपने मॉलिक्यूल में जो एटम प्रेजेंट है वो अपने बॉन्ड के रेस्पेक्ट में वाइब्रेशन कर रहे हो तो that is called vibrational motion. तो ये कहा जाता है कि translational kinetic energy of gases depends only upon temperature and is directly proportional to temperature. मतलब अगर कंटेनर में प्रेजेंट गैस का टेम्परेचर बढ़ाया गया तो गैस की एवरेज ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी। इतने पॉस्टुलेट्स हैं जो मान करके केटीजी डेवलप किया, kinetic theory of gas develop हुई है। अब वही भी आपसे पूछा जा रहा है कि कौन सा है इसमें, तो आप देखो कौन कौन सा है जो मैंने अभी बोले हैं। Pressure exerted by gas is proportional to mean velocity, ये पॉस्टुलेट में मैंने बोला नहीं बोला, इसका मतलब पहला तो पॉस्टुलेट नहीं है। दूसरा, pressure exerted by gas is proportional to root mean velocity, ऐसा भी मैंने नहीं बोला, प्रेशर पर इस तरह से डिपेंडेंसी नहीं बोली गई। तीसरा लिखा है root mean square velocity of molecule is inversely proportional to temperature, ऐसा भी स्टेटमेंट केटीजी में तो नहीं आया, अकॉर्डिंग टू केटीजी तो ये नहीं है। बाकी और बातें जब आगे आती हैं वो एक अलग बात है, केटीजी में ऐसा नहीं है। और लास्ट लिखा है mean translational kinetic energy of gaseous molecule is proportional to the absolute temperature, जो मैंने अभी अभी लास्ट स्टेटमेंट बोला था वो यही है। मतलब बेटा इस क्वेश्चन का आंसर दिल्ली था, ये एडवांस का ही क्वेश्चन है। और according to kinetic theory of gases mean translational kinetic energy is proportional to temperature, ये बात आप ध्यान रखना। ये कई बार इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है कि केटीजी में पॉस्टुलेट्स क्या-क्या हैं, तो वो पॉस्टुलेट्स जो पढ़ाए गए हैं वो हमें याद होने चाहिए। फिजिक्स में भी CHEMISTRY में भी ये दोनों में आता है, इसलिए हमें ये बातें याद रखनी हैं। अच्छा, अब इसी के बाद अगला क्वेश्चन की बात करते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या कहा गया है?
At constant volume for a fixed number of moles of gas, the pressure of gas increases with increase in temperature. बिल्कुल सही बात बोली है इन्होंने। क्यों, क्या कहा है कि अगर कंटेनर में प्रेजेंट, कंटेनर का वॉल्यूम फिक्स्ड है, इसमें प्रेजेंट गैस के मोल भी फिक्स्ड हैं, तो इसका प्रेशर टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ऐसा इन्होंने बताया। और वो आपको दिखता भी है, कहाँ दिखता है? PV is equal to nRT में अगर ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, तो यहाँ से दिख रहा है कि pressure directly proportional to temperature, वो लिखा हुआ है। इसका रीजन पूछा जा रहा है कि आखिर ऐसा होता क्यों है। तो ये रीजन आप तभी बता सकते हो जब आपको ये बात पता हो कि गैसेस की वजह से जो प्रेशर लगता है वो लगता कैसे है, गैसेस क्या करती हैं कि हमको प्रेशर के रूप में फील होता है। हमें ये सब पता है सबको कि इस कमरे में गैस है, जहां आप बैठे हो वहां भी गैस है, हर जगह गैस ही गैस है। अब वो गैसेस हम पर प्रेशर लगा रही हैं, एटमॉस्फेरिक प्रेशर आप पे लग रहा है, सब पे लग रहा है, तो वो प्रेशर लग कैसे रहा है? क्या वहां से गैसेस अपनी अपनी जगह बैठ के हमको क्या हिप्नोटाइज करने में लगी हुई हैं, भैया प्रेशर को फील करो, प्रेशर को फील करो, क्या कर क्या रही हैं वो? तो वो एक्सप्लेनेशन हमें यहाँ पर देना है। तो वो कहाँ से पता लगता है? वो पता लगता है केटीजी से। केटीजी के बाद जो PV equals to NRT लाने में जो डेरिवेशन इन्वॉल्व है, उस डेरिवेशन से पता लगता है कि गैसेस प्रेशर कैसे लगाती हैं। तो वो दो बातों पर डिपेंडेंट है। बेसिकली गैसेस का प्रेशर लगने की जो वजह है वो है कि गैसेस मॉलिक्यूल रैंडमली मूव करते हुए टकराती हैं, टकराती हैं और उनके टक्कर की वजह से इंपल्स क्रिएट होता है और वो इंपल्स ही प्रेशर के रूप में फील होता है। अब प्रेशर ज्यादा फील होगा अगर ज्यादा तेजी से टकराए, ज्यादा तेजी से टकराए तो हमें ज्यादा प्रेशर फील होगा, कम तेजी से टकराए तो हमें कम फील होगा। मतलब एक रीजन है प्रेशर के बढ़ने या घटने का मॉलिक्यूल्स की स्पीड। अगर स्पीड ज्यादा होगी तो ज्यादा तेज टकराएगी तो ज्यादा हमें प्रेशर फील होगा। और गैसेस की स्पीड टेम्परेचर के बढ़ने से बढ़ती है। इसका फॉर्मूला हम लोग पढ़ते हैं, एवरेज स्पीड, आरएमएस स्पीड, इस तरह के फॉर्मूले आप अगर हम लोग देखते हैं तो सभी में हमें दिखाई पड़ता है कि गैसेस की स्पीड टेम्परेचर के स्क्वायर रूट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, मतलब टेम्परेचर बढ़ने से स्पीड बढ़ेगी तो उसकी वजह से प्रेशर बढ़ेगा। और इसके अलावा एक पॉइंट और भी है कि गैसेस का जो प्रेशर है वो इस बात पर भी डिपेंड करता है कि यूनिट टाइम में कितने मॉलिक्यूल टकरा रहे हैं, क्योंकि अगर ज्यादा लोग हम पे टकराएंगे यूनिट टाइम में तो हमें ज्यादा प्रेशर लगेगा, अगर एक दो मॉलिक्यूल टकराएंगे तो हमें कम प्रेशर लगेगा। मतलब दो पॉइंट्स हैं, ये बातें हमें के उस डेरिवेशन से पता लगती हैं। आप सभी लोग उस डेरिवेशन को जरूर फॉलो करना। अब यहाँ पर तो वो डेरिवेशन नहीं दिखाया सकता, लेकिन आपको वो पता होना चाहिए क्योंकि इस तरह के क्वेश्चन हमसे पूछे जाते हैं। तो अब जैसे यहाँ पर कहा गया कि टेम्परेचर बढ़ने से प्रेशर बढ़ता है, उसका रीजन बताओ। तो पहला increase in average molecular speed सही है, Increase in average molecular speed सही है। दूसरा, increase in rate of collision among molecule, मतलब अगर टेम्परेचर बढ़ाया तो मॉलिक्यूल्स के बीच में आपस में कोलिजन बढ़ गया, उसकी वजह से प्रेशर बढ़ जाता है। नहीं, आपस में लड़ते मरते रहे, अगर हमसे नहीं टकरा रहे तो हमें तो कोई फर्क पड़ ही नहीं रहा है। अगर कोई दो लोग आपस में लड़ भिड़ रहे हैं लेकिन हमसे नहीं लड़ रहे तो क्या हमें कोई प्रेशर फील होगा? नहीं होगा। तो इसी तरह से अगर मॉलिक्यूल आपस में कोलाइड कर रहे हैं और वो ज़्यादा कोलाइड करने लग गए तो उससे हमारे प्रेशर पर, हम पे लगने वाले प्रेशर पर कोई फर्क नहीं पड़ता। इसका मतलब बी ऑप्शन आपका सही नहीं है। आगे लिखा है इंक्रीज इन मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन। तो अब भैया अ-, अ-, अगर आइडियल गैस की बात हो रही है तो वैसे भी मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन नहीं होगा, और इनफैक्ट अगर रियल गैस की भी बात हो रही हो तो भी टेम्परेचर बढ़ने से अट्रैक्शन घट ही जाता है। अगर अट्रैक्शन लग भी रहा था तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो अट्रैक्शन लग घटेगा ही, अट्रैक्शन बढ़ेगा नहीं, इसलिए ये स्टेटमेंट भी आपका इनकरेक्ट ही है, नहीं बढ़ेगा। आपको पता ही होगा, दो लोग बहुत ज्यादा एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं, दो झापड़ लगाओ दोनों को, अलग हो जाएँगे। टेम्परेचर बढ़ा दिया आपने, अलग हो जाएँगे, तो ऐसे चलता है। और अगला लिखा है decrease in mean free path. Decrease in mean free path. Mean free path किसे कहते हैं? मीन फ्री पाथ की डेफिनेशन होती है कि जैसे मॉलिक्यूल जब मूव करते हैं किसी कंटेनर में, तो जैसे स्ट्रेट लाइन में मूव किया, अब फिर किसी दूसरे मॉलिक्यूल से टकरा गए तो फिर उसकी डायरेक्शन बदल गई, फिर मूव कर रहा है, फिर टकरा गया, फिर उसकी कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करी और इस तरह से इस तरह चलता रहता है। और फ्री पाथ का मतलब होता है दो सक्सेसिव कोलिजन के बीच में जो फ्री डिस्टेंस वो ट्रेवल करता है बेटा, उसी को फ्री पाथ बोलते हैं। मतलब यहाँ से लेकर के यहाँ तक चला, फिर टकरा के फिर बदल गई डायरेक्शन, फिर ये चला, तो ये भी फ्री पाथ है, मतलब फ्रीली वो मूव कर रहा है, फिर टकरा गया, फिर वो फ्री पाथ बनाया, फिर टकरा गया। और इस हर बार जो फ्री पाथ वो बनाता है वो इक्वल हो ये जरूरी नहीं है। तो उन्हीं फ्री पाथ की वैल्यू का एवरेज कहलाता है mean free path, mean free path. और मीन फ्री पाथ का प्रेशर से कोई लेना देना नहीं है। टेम्परेचर बढ़ने से मीन फ्री पाथ कुछ भी हो लेकिन उससे प्रेशर पर कोई फर्क नहीं पड़ता, इसलिए आपका ये स्टेटमेंट भी इनकरेक्ट है। और जो करेक्ट ऑप्शन था वो आगरा था। टेम्परेचर बढ़ने से स्पीड बढ़ती है, स्पीड बढ़ने से प्रेशर बढ़ जाता है। ठीक, अच्छा <clears throat> अगले क्वेश्चन पर आते हैं हम लोग। अगला question, Maxwell's distribution of speed among gaseous molecule. Maxwell's distribution of speed, distribution of speed among gaseous molecules, among gaseous molecules, उस पर बेस्ड ये क्वेश्चन है। मतलब मैक्सवेल ने बहुत सारे काम किए हैं और उन्हीं में से एक काम इनका ये है, इन्होंने ये बताया कि जैसे किसी भी कंटेनर में जो गैसियस मॉलिक्यूल प्रेजेंट होते हैं, हर मॉलिक्यूल मूव कर रहा है, वो तो केटीजी बताती है, हर मॉलिक्यूल की अपनी स्पीड है, सही बात है, हर मॉलिक्यूल की अपनी स्पीड है और वो इंडिविजुअल स्पीड आपस में कोलाइड करते रहने की वजह से बदलती भी रहती है, क्योंकि कंटेनर में प्रेजेंट गैसियस मॉलिक्यूल लगातार मूव कर रहे हैं, आपस में कोलाइड कर रहे हैं, कोलाइड करने की वजह से इंडिविजुअली उनकी स्पीड बदलती रहती है, लेकिन उनकी स्पीड में जो बदलाव होता है वो कुछ इस तरह का है कि इनके बीच में जो स्पीड का डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमेशा फिक्स्ड है। स्पीड का डिस्ट्रीब्यूशन है वो हमेशा फिक्स्ड है और वो कैसा है वही मैक्सवेल ने बताया था। उन्होंने ये बताया है कि एक रेंज ऑफ स्पीड में, एक रेंज ऑफ स्पीड से बिलोंग करने वाले मॉलिक्यूल का फ्रैक्शन हमेशा फिक्स्ड होता है। कहने का मतलब ये है बेटा कि मान लेते हैं कि इस कंटेनर में जो मॉलिक्यूल्स की स्पीड है वो जीरो से लेके इनफाइनाइट तक हर तरह की स्पीड वाले मॉलिक्यूल्स हैं। तो अगर मैं इसमें एक रेंज की बात करूं, सपोज 5 मीटर पर सेकेंड से 10 मीटर पर सेकेंड, ये एक स्पीड रेंज हो गई। तो इस रेंज ऑफ स्पीड में बिलोंग करने वाले मॉलिक्यूल का नंबर हमेशा फिक्स्ड होगा, ऐसा मैक्सवेल कहते हैं। मतलब कहने का यह है कि 5 मीटर से 10 मीटर पर सेकेंड के बीच में सपोज ऐसे 10 मॉलिक्यूल्स हैं जो इस स्पीड रेंज में आते हैं, मतलब जिनकी स्पीड इस रेंज में बिलोंग करती है, मतलब जो 5 मीटर से 10 मीटर की स्पीड रखते हैं, तो हमेशा उन मॉलिक्यूल का नंबर 10 ही बना रहेगा, हमेशा 10 बना रहेगा। यह हो सकता है कि किसी मॉलिक्यूल की टकराने की वजह से स्पीड 5 से बढ़कर के 50 हो गई है, तो किसी दूसरे मॉलिक्यूल की स्पीड 5 हो चुकी होगी। मतलब कहानी इस तरह की है कि among gaseous molecule speed redistribute इस तरह से होती रहती है कि एक पर्टिकुलर स्पीड रेंज में बिलोंग करने वाले मॉलिक्यूल का फ्रैक्शन फिक्स्ड हो। और उसी के लिए इन्होंने एक इक्वेशन दी थी, इक्वेशन पे मैं नहीं जाऊंगा, वो गंदी इक्वेशन है। हाँ, उससे एक ग्राफ बनता है जो इस क्वेश्चन में पूछा गया है। यहां पर distribution function versus speed plot किया है। मतलब कहने का यह है कि वाई एक्सिस पर डिस्ट्रीब्यूशन है, एक्स एक्सिस पर स्पीड है, डिस्ट्रीब्यूशन है यहाँ पे, और डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह का है। इसका जो ग्राफ में इन्होंने दिखाया, मैं एक बार ऐसे दिखा देता हूं, ये इस तरह से ग्राफ बना हुआ है। इसकी इक्वेशन है जिससे ये ग्राफ बनता है, इक्वेशन की जरूरत हमें नहीं है। इसका इन्फरेंस क्या है बेटा? इसका इन्फरेंस ये है कि सपोज अगर मैं कोई एक स्पीड रेंज कंसीडर करूं, सपोज u1 से u2, तो इसका जो एरिया अंडर द ग्राफ आएगा वो इस स्पीड रेंज में बिलोंग करने वाले मॉलिक्यूल का फ्रैक्शन बताता है। ये इसका मीनिंग है। और इसके अलावा इस ग्राफ में जहां पर पीक आपको देखने को मिलती है, इस स्पीड को बोला जाता है most probable speed. Most probable speed का मतलब होता है वो स्पीड जिससे ज्यादातर मॉलिक्यूल्स मूव कर रहे होंगे। The speed through which most of the particles are moving, most of the gaseous molecules are moving is called most probable speed, जिसकी वैल्यू, जिसका फॉर्मूला होता है मोस्ट प्रोबेबल स्पीड का under root of two R T by M, under root two R T by M. इसी तरह से एक और स्पीड हम लोग पढ़ते हैं, दैट इज एवरेज स्पीड, मतलब स्पीड का सिंपल एवरेज, एवरेज स्पीड, जिसकी वैल्यू का, जिसका फॉर्मूला होता है यू एवरेज का formula under root of eight upon pi R T by M, जिसकी वैल्यू मोस्ट प्रोबेबल स्पीड से ज्यादा आती है। आप फॉर्मूले में वैल्यू पुट करके देख सकते हो। और इसी तरह से एक और वैल्यू होती है रूट मीन स्क्वायर स्पीड, जिसकी वैल्यू इससे भी ज्यादा होती है, मतलब अगर लोकेट करें तो वो आगे कहीं दिखाई पड़ेगी बेटा, वी आर एम एस, वो वैल्यू आगे, जिसका फॉर्मूला होता है वी आर एम एस का under root of three R T by M. ये फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए, बहुत फ्रीक्वेंटली क्वेश्चंस में काम आते हैं। अब आपसे क्या कहा है, तीन अलग-अलग गैस हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन के यही ग्राफ प्लॉट किए हैं और आपसे डिफरेंशिएट करने के लिए पूछा गया है कि कौन सा ग्राफ किसका है। तो आप एक बात ध्यान रखना, एक बात ध्यान रखना, जैसे ये ग्राफ एक पर्टिकुलर गैस का है जिसका अपना कुछ मोलर मास होगा, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर ग्राफ है, इसमें एक एवरेज स्पीड की वैल्यू कुछ आ रही होगी। अब इसी के साथ मैं एक ग्राफ आपको समझाने के लिए और प्लॉट कर रहा हूं, ये, ये तो अगर दूसरा ग्राफ जो मैंने प्लॉट किया है वन और टू, वन और टू, तो टू ग्राफ में आपको ये दिखाई पड़ेगा कि एवरेज स्पीड ज्यादा है, टू ग्राफ में एवरेज स्पीड वन ग्राफ से ज्यादा है। या मोस्ट प्रोबेबल स्पीड की भी बात करोगे तो वो भी आपको ज्यादा ही दिखाई पड़ेगी, वो भी ज्यादा दिखाई पड़ेगी। अब अगर हमें कंपेयर करना है तो किसी भी स्पीड की अगर बात करो तो वो आपको दिखाई पड़ेगा कि वो टी बाई एम पर डिपेंडेंट होती है। कोई भी स्पीड, चाहे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड हो, चाहे एवरेज स्पीड हो, चाहे मोस्ट आरएमएस स्पीड हो, सभी वैल्यूज टी बाई एम के स्क्वायर रूट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब मैं यहां पर बीच में लिख रहा हूं कि v is directly proportional to T by M.
और अगर T बाई एम ज्यादा होगा तो स्पीड ज्यादा होगी, क्योंकि बाकी तो कांस्टेंट वैल्यू ही दिख रही होगी आपको सब में। तो अगर T बाई एम ज्यादा होगा तो V ज्यादा होगा, और अगर V ज्यादा होगा तो आपका ग्राफ आगे की तरफ शिफ्ट होगा। ये ग्राफ मैंने जो सेकंड दिखाया है वो फर्स्ट के कंपैरिजन में आगे की तरफ शिफ्टेड है, फर्स्ट के कंपैरिजन में आगे की तरफ शिफ्टेड है, मतलब T बाई एम ज्यादा मतलब एवरेज स्पीड ज्यादा या मोस्ट प्रोबेबल स्पीड ज्यादा या आरएमएस स्पीड ज्यादा। तो आपको करना क्या है, T बाई एम को कंपेयर करना। यहां पर सबके मोस्ट प्रोबेबल स्पीड की बात हो रही है, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड की बात हो रही है, तो सबके मोस्ट प्रोबेबल स्पीड यहां पर मार्क्ड है। आप T बाई एम की वैल्यू निकाल लो और उसको देख लो, जिसका T बाई एम ज्यादा उसकी मोस्ट प्रोबेबल स्पीड ज्यादा, जिसका T बाई एम कम उसका मोस्ट प्रोबेबल स्पीड कम। तो अब कैसे करोगे, यहां पर हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन। हाइड्रोजन के लिए T दिया गया है 300, मोलर टी एम का मतलब मोलर मास है बेटा, एम टी का वैल्यू, अ, 300, मोलर मास 2, तो ये वैल्यू three by two, uh, three hundred by two आ रही है। नाइट्रोजन के लिए दिया हुआ है 300 डिवाइडेड बाय इसका मोलर मास होता है 28, तो ये कम ही आएगा, ये ज्यादा ही आएगा, वो तो दिख रहा है। और इसके अलावा ऑक्सीजन दिया हुआ है टेम्परेचर 400 और मोलर मास इसका होता है 32। तो इसमें अगर कंपेयर करो तो जो ये रेशियो बन रहा है ये something like three by two is to three by twenty eight is to four by thirty two ऐसा बन रहा है। तो आपको ये दिख रहा होगा यूनैनिमसली कि ये सबसे ज्यादा है, ये सबसे ज्यादा है। तो इसका मतलब ये वाला जो ग्राफ होगा ये होगा बेटा हाइड्रोजन का, सबसे ज्यादा मोस्ट प्रोबेबल स्पीड वहां दिख रही है। अब उसके बाद आपको इन दोनों में कंपेयर करना है तो इसको चेक करना थोड़ा मुश्किल होगा। तो आप एक काम करो, इसको अगर काटते हो तो ये आता है वन बाई एट, चार सत, अ, अ, चारों अठी बत्तीस, तो वन बाई एट। और अगर इसको काटते हो आप तो ये आता है one by nine point something, तीन, अ, तीन नाम सत्ताईस और वो सत्ताईस से ज्यादा है तो नाइन पॉइंट समथिंग। तो अगर आप देखो तो वन बाई नाइन और वन बाई एट में ज्यादा कौन है, one by eight, one by eight ज्यादा है, वन बाई नाइन कम है। इसका मतलब ऑक्सीजन की टी बाई एम ज्यादा हुआ, इसका मतलब ये वाला ग्राफ होगा ऑक्सीजन का और ये वाला ग्राफ होगा नाइट्रोजन का। इसका मतलब अगर आप ऑप्शन देखो, आप 1 2 3 सीक्वेंस में लिखना है तो सबसे कम नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, उसके बाद हाइड्रोजन। इसका मतलब इसका करेक्ट आंसर आपका कैलकाटा था, करेक्ट आंसर इसका कैलकाटा था।
चलो तो अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम लोग। आई होप कि ये बातें आपको रिकॉल हो गई हों, इसको ध्यान में रखना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगली, अगला क्वेश्चन फिर से अब रियल गैसेस पर आते हैं, रियल गैसेस के क्वेश्चंस की बात करते हैं हम लोग। A gas described by van der Waals equation, Van der Waals was the scientist जिन्होंने PV is equals to nRT equation को मॉडिफाई करा था, इस तरह से करा कि वो रियल गैसेस के लिए एप्लीकेबल हो जाए। PV is equals to nRT van der Waals equation बनाई थी। अब उसी के लिए इन्होंने स्टेटमेंट पूछे हैं, behave similar to ideal gas in the limit of large molar volume. Large molar volume में रियल गैसेस आइडियल गैसेस की जैसे बिहेव करेंगे। Gas describe by van der Waals gas का मतलब रियल गैस की बात कर रहे हैं, वो behave similar to ideal gas in the limit of larger molar volume. Larger molar volume का मतलब बेटा प्रेशर बहुत लो होगा, low pressure. Larger molar volume का मतलब वॉल्यूम बहुत ज्यादा, मतलब प्रेशर बहुत कम, और प्रेशर बहुत कम होगा तो गैस आइडियली बिहेव करेगी, क्योंकि मैंने आपको बताया है कि at low pressure and high temperature gas behave, gases behave ideally, gases behave ideally, ये हमें ध्यान में रखना है। तो पहला स्टेटमेंट तो सही है, अच्छा स्टेटमेंट बोला इन्होंने, पहला सही है। आगे लिखो, लिखा है behave similar to an ideal gas in the limit of large pressure, तो गलत हो गया। अभी तो लो प्रेशर था, अब ये हाई प्रेशर, तो गलत हो गया। हाई प्रेशर पे तो वैसे ही मैंने आपसे बोला है कि गैसेस का बिहेवियर नॉन आइडियल दिखाई पड़ता है। आगे लिखा है the is characterized by van der Waals coefficients that are in that are dependent on the identity of gas but not are independent of temperature. तो जैसे हम लोग रियल गैस के लिए इक्वेशन पढ़ते हैं, कौन सी equation, P plus A N square N square by V square into V minus N B is equals to N R T is equals to N R T. तो यहां पर ए और बी वॉन्डरवॉल कॉन्स्टेंट्स है बेटा, ए और बी वॉन्डरवॉल कॉन्स्टेंट्स हैं, मतलब ए और बी की वैल्यू गैस की करेक्टरिस्टिक वैल्यू होती है, मतलब हर गैस के लिए अपनी अपनी वैल्यू होती है। मैं इसके लिए बता दूं, ए बेसिकली उन गैसेस का ज्यादा होता है जिसमें इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन ज्यादा होता है। जैसे जो गैसेस पोलर हैं उनके लिए ए की वैल्यू ज्यादा होती है, मतलब ऐसा कह लें कि A is measure of attraction among gaseous molecule और B size of gaseous molecule से रिलेटेड है। मतलब अगर गैस का गैसियस मॉलिक्यूल का साइज ज्यादा होगा तो बी की वैल्यू ज्यादा होगी। अब हर मॉलिक्यूल के अपने अपने साइजेस हैं तो अकॉर्डिंगली उनके बी होंगे। हर मॉलिक्यूल के अपने अपने इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शंस होते हैं, इसीलिए हर मॉलिक्यूल का अपना अपना ए होता है। इनको वॉन डर वाल कॉन्स्टेंट्स बोला जाता है, जो कि हर गैस की अपनी कैरेक्टरिस्टिक वैल्यू है और वो टेम्परेचर पर डिपेंडेंट नहीं होती। तो इसका मतलब आपका सी ऑप्शन भी करेक्ट है। इसके अलावा आगे लिखा है has the pressure that is lower than the pressure exerted by the same gas behaving ideally. मतलब ये कह रहे हैं कि रियल गैसेस का प्रेशर आइडियल गैस के प्रेशर से कम होता है। रियल गैस का प्रेशर आइडियल गैस के प्रेशर से हमेशा कम होता है। तो ये जरूरी नहीं है बेटा, रियल गैसेस का प्रेशर आइडियल गैस से कम भी दिखाई पड़ता है, ऐसा लो प्रेशर रीजन या रिलेटिवली मॉडरेट प्रेशर रीजन में सही है। और रियल गैस का प्रेशर आइडियल गैस से ज्यादा भी दिखाई पड़ता है, ये हाई प्रेशर रीजन में सही है। अगर प्रेशर की वैल्यू आइडियल से कम दिखाई पड़े तो ऐसे बिहेवियर को नेगेटिव डेविएशन बोला जाता है। अगर रियल गैस का प्रेशर आइडियल से ज्यादा दिखाई पड़े तो ऐसे बिहेवियर को पॉजिटिव डेविएशन बोला जाता है। तो दोनों तरह का बिहेवियर देखने को मिलता है, इसलिए ये स्टेटमेंट पूरी तरह से करेक्ट नहीं है। लोअर प्रेशर रीजन के लिए करेक्ट है, हायर प्रेशर रीजन के लिए ये इनकरेक्ट है। ठीक, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगले क्वेश्चन में लिखा है positive deviation from ideal behaviour take place because, मतलब पॉजिटिव डेविएशन के पीछे का रीजन क्या है। तो बेटा निगेट पॉजिटिव डेविएशन के पीछे रीजन होता है साइज फैक्टर। साइज फैक्टर मतलब कहने का ये है कि अगर size of gaseous molecule relatively larger हो, मतलब जिसको हम कंटेनर के टोटल वॉल्यूम के कंपैरिजन में निग्लेक्ट ना कर पाए, तो उसका रिजल्ट ये देखने को मिलता है कि गैसेस का पॉजिटिव डेविएशन होता है। मतलब गैसेस पॉजिटिवली डेविएट होती हुई दिखाई पड़ती हैं, मतलब गैस का प्रेशर आइडियल प्रेशर से ज्यादा होता है, गैस का प्रेशर आइडियल प्रेशर से ज्यादा होता है। और इसी डिस्कशन के लिए एक टर्म हम लोग पढ़ते हैं, दैट इज कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर, जिसको Z से रिप्रेजेंट किया जाता है, जिसका फॉर्मूला बनता है Z is equals to P V upon N R T, P V upon N R T. और अगर Z की वैल्यू ग्रेटर देन 1 आए इससे, तो ऐसे को पॉजिटिव डेविएशन बोलते हैं, पॉजिटिव डेविएशन बोला जाता है। और अगर Z की वैल्यू लेस देन 1 आए तो इसको नेगेटिव डेविएशन बोलते हैं, नेगेटिव डेविएशन बोला जाता है। और अगर Z की वैल्यू 1 के बराबर हो तो ऐसे को आइडियल बिहेवियर बोला जाता है, आइडियल बिहेवियर। तो अब पॉजिटिव डेविएशन के पीछे साइज फैक्टर रीजन होता है, साइज फैक्टर रीजन होता है, और नेगेटिव डेविएशन के पीछे इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन, इंटरमोलिक्यूलर अट्रैक्शन, ये रीजन होता है, इंटरमोलिक्यूलर अट्रैक्शन रीजन होता है। तो अब अगर आप ऑप्शन देखो तो पहले स्टेटमेंट में इन्होंने लिखा है कि PV upon nRT greater than 1 का मतलब Z की वैल्यू ग्रेटर देन 1 का मतलब पॉजिटिव डेविएशन है, इसका मतलब ये तो सही है, पॉजिटिव डेविएशन के लिए ही पूछा है। और उसके पहले लिखा है मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन बिटवीन मॉलिक्यूल्स, इस, ये इसकी वजह बताई है, मतलब पॉजिटिव डेविएशन की वजह बताई है मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन, इसलिए ये गलत हो गया। पॉजिटिव डेविएशन के पीछ की, पीछे की वजह मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन नहीं बल्कि साइज फैक्टर होता है। अगला देखते हैं, अगला देखते हैं मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन, अगेन वही लिखा है तो गलत ही होगा, और आगे Z के लिए लेस देन 1 बोल दे तो वैसे ही गलत है। Finite size of atom and Z greater than 1, तो ये सही है, Z PV upon nRT, Z लिखा हुआ है ग्रेटर देन 1 और फाइनाइट साइज, तो ये स्टेटमेंट आपका सही है। और आखिरी में ये आधा तो सही है लेकिन आधा गलत है तो ये गलत हो गया। तो ये बात हमें ध्यान में रखनी होती है कि गैसेस का पॉजिटिव डेविएशन साइज की वजह से होता है, क्योंकि कंटेनर का कुछ वॉल्यूम गैसेस मॉलिक्यूल के थ्रू ऑक्यूपाइड हो जाता है, जिसकी वजह से गैसेस का फ्री वॉल्यूम कम हो जाता है, जिसकी वजह से गैसेस जितना प्रेशर लगाती हैं लगाना चाहिए उससे ज़्यादा लगाती हैं, क्योंकि हमें ये बात पता है कि वॉल्यूम के घटने के साथ प्रेशर बढ़ता है। अब अगर कंटेनर का कुछ वॉल्यूम किसी वजह से ऑक्यूपाई हो चुका है तो वॉल्यूम घट गया, और वॉल्यूम अगर घट गया है तो प्रेशर की वैल्यू एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा देखने को मिलेगी। ठीक, अच्छा अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगले क्वेश्चन में भी फिर से वही पूछा गया है, the volume of gas A is twice to that of B, the compressibility factor of A is thrice to that of B at the same temperature. तो pressure of gases for equal number of moles are, ये हमसे पूछा जा रहा है। तो अभी अभी मैंने लिखा है यहाँ पे कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर का फॉर्मूला होता है PV upon R N R T, PV upon N R T, और यहाँ टेम्परेचर सेम है हटा दो, आर भी सेम है हटा दो, मोल भी सेम है हटा दो, तो हम ये कह सकते हैं कि Z directly proportional to pressure into volume, Z directly proportional to pressure into volume. मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि हमें कंपैरेटिव डिस्कशन करना है। तो दो गैसेस के लिए अगर हम कंपेयर करें जिनका टेम्परेचर और मोल सेम है, तो लिखा जा सकता है Z of A upon Z of B is equals to pressure of A upon pressure of B into volume of A upon volume of B. आपसे क्या कहा गया है, volume of A is twice to that of B, volume of A is twice to that of volume of B. और इस, और इसके यहां से आप कह सकते हो कि V A upon V B की वैल्यू 2 है। इसके अलावा आपसे कहा है compressibility factor of A is thrice to than that of B. इसका मतलब है कि Z of A is thrice to that of Z of B। तो यहां से आप कह सकते हो Z A upon Z B is equals to 3। अब ये वैल्यूज आप यहां पर उठा के पुट कर दो, तो Z A upon Z B की वैल्यू है कितनी, 3, V A upon V B की वैल्यू है कितनी, 2। तो इसको आप इधर लेके आ जाओ तो three P B is equals to two P A. देखो कितना सिंपल क्वेश्चन है, हो गया। ऑप्शन चेक करो तो two P A is equals to three P B, यही सही है, यही आपका सही है, सेकेंड ऑप्शन। तो देख सकते हो फॉर्मूला किस तरह से डायरेक्टली यूज हो गया। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। अगला क्वेश्चन, हाँ ये भी अच्छा क्वेश्चन था। इसमें हमें दो गैसेस, ए बी सी डी चार गैसेस हैं, उनके वैन डर वाल कांस्टेंट ए के डेटा दिए हैं, वैन डर वाल कांस्टेंट बी के डेटा दिए हैं। और अगर आप ध्यान दो तो, अ, इन्होंने बी और डी के ए के डेटा सेम दिए हैं और ए और सी के बी, ए और सी के बी के डेटा सेम है, बी के डेटा सेम है, ए और बी के डेटा। ए मैंने अभी बताया था अट्रैक्शन को मेजर करता है, अट्रैक्शन को मेजर करता है, और बी साइज को मेजर करता है, साइज को मेजर करता है। ए निगेटिव डेविएशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, क्योंकि अगर ए की वैल्यू ज्यादा होगी तो अट्रैक्शन ज्यादा होगा तो गैसेस निगेटिवली डेविएशन शो करेंगी, और बी पॉजिटिव डेविएशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, का मतलब अगर बी ज्यादा होगा तो साइज फैक्टर ज्यादा होगा, तो वॉल्यूम ज्यादा ऑक्यूपाइड होगा, तो प्रेशर ज्यादा बढ़ेगा, मतलब पॉजिटिव डेविएशन आएगा। अब इसी बात को यहां पर पूछा है। अब इन्होंने देखो, अगर कम-, देखोगे तो सी को ए से कंपेयर किया है और बी को डी से कंपेयर किया है। मतलब जब भी कंपेयर करेंगे तो या तो ए के बेसिस पर कंपेयर हो सकता है, बी फिक्स्ड होना चाहिए, या फिर बी के बेसिस पर कंपेयर हो सकता है, ए फिक्स्ड होना चाहिए। तो वो चीज यहां पर दिख रही है। कहा जा रहा है कि gas C will occupy less volume than A. देखते हैं सी और ए, सी और ए में इन्होंने बी को फिक्स किया है, बी फिक्स्ड है, तो वो गैस कम वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगी जिसमें अट्रैक्शन ज्यादा हो, मॉलिक्यूल ज्यादा पास आ जाएंगे, कम वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेंगे। जिसमें अट्रैक्शन कम होगा मॉलिक्यूल दूर दूर रहेंगे, जिसमें अट्रैक्शन ज्यादा होगा मॉलिक्यूल पास पास आ जाएंगे। और अट्रैक्शन उसमें ज्यादा होगा, किसमें? अट्रैक्शन उसमें ज्यादा होगा जिसमें ए की वैल्यू ज्यादा हो। तो आप अगर देखो तो ए और सी में ए की वैल्यू ज्यादा है ए गैस के लिए। और जिस गैस के लिए ए की वैल्यू ज्यादा होगी उसमें अट्रैक्शन ज्यादा होगा, वो वॉल्यूम कम ऑक्यूपाई करेंगे। और यहाँ क्या लिखा है, C will occupy less volume, गलत हो गया, सी लेस वॉल्यूम लिखा है इसलिए गलत हो गया। तो यहां पर लिखा है सी मोर वॉल्यूम, ये सही है, सी मोर वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा, सही है। ए लेस वॉल्यूम ऑक्यूपाई करेगा क्योंकि उसका वॉन्डरवॉल कांस्टेंट ए की वैल्यू ज्यादा है, मतलब अट्रैक्शन ज्यादा है, मतलब मॉलिक्यूल पास पास होगी। तो आधा पार्ट तो सही दिख रहा है। अब आगे देखो, B will be more compressible than D, तो उस गैस को कंप्रेस करना आसान होता है जिसमें या तो अट्रैक्शन ज्यादा हो, मॉलिक्यूल ज्यादा आसानी से पास में आ जाए, या फिर साइज फैक्टर कम हो, साइज बीच में ना आए। अगर साइज बीच में आ गया तो उनको कंप्रेस करना मुश्किल हो जाएगा। या तो अट्रैक्शन ज्यादा हो या साइज फैक्टर कम हो तो मॉलिक्यूल ज्यादा आसानी से कंप्रेस होते हैं, साइज फैक्टर कम हो। तो फिर अब बी और डी में अगर कंपेयर करना है तो बी और डी में आप अगर देखते हो तो ए की वैल्यू सेम है और बी की वैल्यू अलग-अलग है, तो किसका बी ज्यादा दिख रहा है, स्मॉल बी की वैल्यू किसकी ज्यादा दिख रही है, डी की। और जिसका साइज ज्यादा होगा उसको कंप्रेस करना मुश्किल होगा। तो बी का साइज कम है, मतलब B is more compressible than D, मतलब ये स्टेटमेंट भी आपका सही है। इसका मतलब आपका करेक्ट आंसर बॉम्बे ही है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मतलब रिवीजन के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत अच्छा क्वेश्चन है। मतलब इसमें सारी बातें सामने आ रही है, ए का सिग्निफिकेंस क्या है, बी का सिग्निफिकेंस क्या है, और इस तरह से कंपेयर करके आंसर निकाला जा रहा है। रियल गैस में जनरली जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो कंपैरेटिव डिस्कशन पर ही होते हैं। उसका रीजन है कि अदरवाइज अगर वो वॉन्डरवॉल इक्वेशन लगवा करके क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेंगे तो वॉन्डरवॉल इक्वेशन तो वैसी इतनी खतरनाक टाइप की है कि जो कैलकुलेशन वाला पार्ट बनेगा बेटा वो मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए कोशिश यही होती है कि आप इक्वेशन को समझ जाओ कि क्या मतलब है उसका, और उसको यूज करके आप बिहेवियर को एनालाइज कर सको, कंपैरेटिव डिस्कशन कर सको। उसके लिए आपको वैसे क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। अच्छा, अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगले क्वेश्चन भी इसी तरह का है। At a given temperature T, gases neon, argon, xenon, krypton found to deviate from ideal behavior. Their equation of state is given as, ये P है बेसिकली बेटा, P है, P is equal to R T upon V minus B। मतलब यहाँ पर इक्वेशन उन्होंने लिखी है P is equal to R T upon V minus B। इसका मतलब है जैसे वॉन्डरवॉल इक्वेशन हम लोग पढ़ते हैं P plus A N square by V square into V minus N B is equal to N R T. तो जिस तरह का फॉर्मेट लिखा है ये तब हो सकता है जब ये वाला पार्ट हट जाए। अगर ये हट जाए तो आप देख सकते हो कि P is equal to N R T upon V minus N B ये आएगा। और ये तब हटेगा जब A आपका निग्लिजिबल हो, जब A आपका निग्लिजिबल हो, और A का निग्लिजिबल होना मतलब इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन ना के बराबर हो, मतलब नेगेटिव डेविएशन नहीं होगा, पॉजिटिव डेविएशन ही होगा। और उसी की बात यहाँ पर कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि gas, which gas will show steepest increase in the plot Z versus P। तो हाई प्रेशर रीजन में इसी इक्वेशन से Z जिसकी वैल्यू PV अपॉन RT होती है उसकी इक्वेशन बनती है बेटा Z is equal to 1 plus B by RT into P, ये बनती है। और अगर हम लोग कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर को P के साथ प्लॉट करते हैं तो Z वर्सेस P, ये लाइन मैंने ड्रॉ की है z is equal to 1 line, और ये ग्राफ कुछ इस तरह का दिखता है कि हाई प्रेशर रीजन में ये लीनियर ग्राफ होता है। आप यहां से देख सकते हो ये y है, ये x है और ये कांस्टेंट है। तो इसका जो स्लोप होता है वो स्लोप है b by R T, slope है b by R T, b by R T इसका स्लोप है। तो अगर b ज्यादा होगा तो स्लोप ज्यादा होगा, b ज्यादा होगा तो स्लोप आपका ज्यादा देखने को मिलेगा। तो अब आपका b किसका ज्यादा है, b किसका ज्यादा होगा, तो b जिसका ज्यादा होगा जिसका साइज ज्यादा होगा, और साइज किसका ज्यादा है तो आपको पता होता है पीरियोडिक टेबल में helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, radon रहने दे, तो ऊपर से नीचे आने पर साइज बढ़ता जाता है। तो सबसे ज्यादा साइज अगर ऑप्शन देखें तो क्रिप्टन, आर्गन, जीनॉन, नियॉन, सबसे ज्यादा साइज आपको जीनॉन का दिख रहा है। और जिसका साइज ज्यादा होगा उसका बी ज्यादा होगा, जिसका बी ज्यादा होगा उसका स्लोप स्टीपेस्ट होगा। मतलब इस क्वेश्चन का आंसर बॉम्बे है, बॉम्बे। मतलब आपको बी बताया नहीं लेकिन फिर भी पूछ लिया क्वेश्चन, तो वो हम बता सकते हैं कि जिसका साइज ज्यादा है उसका बी ज्यादा होगा, उस जिसका बी ज्यादा है उसका ग्राफ ऐसा आएगा। ठीक, अच्छा अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। अगला क्वेश्चन फिर से उसी पर बेस्ड था, इन्होंने पीवी वर्सेस पी को प्लॉट किया है और ये कहा है वॉन्डरवॉल कांस्टेंट ए की वैल्यू बताओ, वॉन्डरवॉल कांस्टेंट ए की वैल्यू बताओ, तब जबकि बी की वैल्यू जीरो है। बेसिकली वॉन्डरवॉल इक्वेशन हम पढ़ते हैं, अगर बी जीरो हो एक मोल के लिए अगर लिखें तो ये P plus A by V square into V minus N B को हमने छोड़ दिया है is equals to R T, ऐसे बनेगा। इसको लिख सकते हैं P V upon P V plus A by V is equals to R T, multiply करके लिख दिया। और यहां से P V is equals to minus of A into one by V plus R T, ये इक्वेशन बनेगी। और अगर आप देखो पीवी को वाई एक्सिस पर प्लॉट कर रहे हैं और वन बाई वी को एक्स एक्सिस पर प्लॉट कर रहे हैं, और ये टेम्परेचर कांस्टेंट है तो कांस्टेंट ही है, तो ये जो इक्वेशन बन रही है वो y equals to M x plus C type की इक्वेशन बन रही है, y is equals to M x plus C type की इक्वेशन बन रही है, जिसका स्लोप है माइनस ऑफ ए, और आपसे पूछा है इसी ए की वैल्यू, तो उसके लिए हमें एक ग्राफ दिया है, आपको इस ग्राफ से लाइन का स्लोप निकालना है। तो कैसे निकाल लोगे आप? ये height upon base, height upon base आपका स्लोप आ जाएगा। नेगेटिव है तो वो नेगेटिव में आना भी चाहिए, तो इसलिए है। तो आपके ए की वैल्यू क्या हुई? ए की वैल्यू हाइट कितनी आ रही है? 21.6 माइनस 20.1, सब्ट्रैक्ट करें तो ये आएगा बेटा 1.5, डिवाइडेड बाय बेस कितना? 2 और 3 1, तो आपका आंसर कितना आया? 1.5। आपका आंसर आया 1.5, मतलब इसका ऑप्शन है सी। आप देख सकते हो, अच्छा क्वेश्चन था, केवल डराने वाला था, है बहुत आसान, बस अगर आप डर पे काबू पाते हो तो कुछ भी नहीं है। बस यही जेई है, यही आईआईटी है, चीजें आसान ही हैं, बस सही तरीके से पढ़ने की जरूरत है, बस और कुछ भी नहीं। अगर हमने ढंग से पढ़ रखा है तो सारे क्वेश्चन हो जाने के लिए ही बनते हैं, ये बात हमेशा अपने दिमाग में हम सेट रखते हैं। अच्छा, अगला क्वेश्चन आ जाओ। अगला क्वेश्चन फिर से वही है, इसमें कहा गया है which gas is expected to have highest critical temperature. Critical temperature TC, जिसका फॉर्मूला होता है eight A upon twenty seven R B. Critical temperature वो टेम्परेचर होता है जिस टेम्परेचर से हाइयर पर गैस लिक्विफाई नहीं होती, जिस टेम्परेचर से बिलो टेम्परेचर पर ही गैस का लिक्विफिकेशन पॉसिबल हो पाता है, उसको हम लोग क्रिटिकल टेम्परेचर के नाम से जानते हैं, क्रिटिकल टेम्परेचर। और हमसे पूछा गया है कि किसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज़्यादा होगा, तो आप यहाँ पर देखो तो ये 8 कांस्टेंट है, आर भी कांस्टेंट है, टी भी कांस्टेंट है, तो यहाँ से कह सकते हैं कि critical temperature A by B के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब जिसका ए बाई बी ज़्यादा होगा उसका क्रिटिकल टेम्परेचर ज़्यादा होगा। तो आपको सभी गैसेस का ए और बी का डेटा दिया हुआ है, आप ए बाई बी निकाल के देख लो। इसका A by B 1.3 by 3.2, 1 से कम ही दिख रहा है। इसका A by B point two divided by 1.7, इसका ए बाई बी ये भी 1 से कम दिख रहा है, इसका A by B A five point one और बी वन फोर पॉइंट जीरो, मतलब ये 1 से ज़्यादा दिख रहा है। और ये भी अगर देखें तो ये 4.1 अपॉन 5 मतलब 1 से कम ही दिख रहा है, इसका मतलब यही सबसे ज़्यादा है, इसका मतलब क्रिप्टन है ये, और यही हमारा आंसर होगा ए बाई बी को चेक करके। सिंपल क्वेश्चन। अच्छा, जल्दी से अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या है? The value of van der Waals constant एक ही दिया गया है और पूछा जा रहा है कौन सी गैस सबसे आसानी से लिक्विफाई हो जाएगी। तो गैस का लिक्विफाई होना इस बात पर डिपेंड करता है कि गैसेस मॉलिक्यूल में अट्रैक्शन कितना है। जितना ज़्यादा मॉलिक्यूल्स के बीच में अट्रैक्शन होगा गैस उतनी आसानी से लिक्विफाई हो जाएंगी, और अट्रैक्शन कितना होगा ये उसकी ए की वैल्यू से दिखाई पड़ता है, that is van der Waals constant A. तो जिस गैस के वैन डर वाल कांस्टेंट ए की वैल्यू ज़्यादा होगी उसमें इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, उसका लिक्विफाई होना आसान होगा। तो इसका मतलब अगर हम कंपेयर करें तो यहाँ पर कौन सी गैस है?
आ, सबसे ज्यादा ए अगर आप देखो तो ये दिख रहा है और वो अमोनिया का है, इसका मतलब इसका जो आंसर है दैट इज अमोनिया। और वैसे भी आप देख सकते हो तो अमोनिया एक्चुअली पोलर गैस है और पोलर गैसेस में अट्रैक्शन ज्यादा होता है। Oxygen gas non polar, nitrogen gas non polar, methane gas non polar, इनके ए की वैल्यू कम ही होती है। तो अगर हमें ए नहीं भी दिया होता और फिर भी हमसे एक क्वेश्चन पूछ लिया होता कि भैया बताओ कौन सी गैस आसानी से लिक्विफाई होगी, तो फिर हम तब भी बता देते कि अमोनिया ही पोलर है, वही आसानी से लिक्विफाई होगी। तो ऐसे सोच करके आंसर दिए जाते हैं, ठीक। अच्छा, और एक क्वेश्चन और है, इस ये भी आईआईटी का क्वेश्चन है। इसमें इन्होंने अगेन बोला है P V minus B is equal to R T अगर फॉलो हो तो पोटेंशियल एनर्जी को प्लॉट किया है। वी का मतलब पोटेंशियल एनर्जी है, इंटर एटॉमिक पोटेंशियल और इंटर आयनिक डिस्टेंस पर ग्राफ कैसा आएगा। तो एक्चुअली बेटा यहाँ ऐसा इक्वेशन लिखने का मतलब ये है कि ए वैन डर वाल कांस्टेंट ए की वैल्यू निग्लिजिबल है, तभी ऐसी इक्वेशन बनी है। इसका मतलब ये है कि मॉलिक्यूल्स के बीच में किसी तरह का अट्रैक्टिव फोर्स नहीं है, अट्रैक्टिव फोर्स नहीं है। तो अगर मॉलिक्यूल पास में आए भी और कोई अट्रैक्शन है ही नहीं तो पोटेंशियल एनर्जी पर कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर वो कुछ ज्यादा ही पास आ जाए, मतलब ऑलमोस्ट टचिंग पोजीशन, चिपकने जैसी स्थिति में आ जाए, तो वहां पर रिपल्सिव फोर्स का डोमिनेंस आता है, वहां पर रिपल्सिव फोर्स का डोमिनेंस आता है अगर मॉलिक्यूल चिपकने जैसी स्टेज में आ जाए तो। अदरवाइज उससे पहले वाली स्टेज में अट्रैक्शन नहीं है तो पोटेंशियल एनर्जी में कोई वेरिएशन नहीं होगा, क्योंकि इंटरेक्शन ही नहीं है। और एक लिमिट के बाद जब वो लगभग टचिंग पोजीशन पर आ जाएंगे तब रिपल्सिव फोर्स का डोमिनेंस होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ जाएगी। जब भी रिपल्शन होता है तो एनर्जी बढ़ती है। तो अगर हम लोग ग्राफ देखें तो इसका ये आंसर करेक्ट है कि पहले हॉरिजॉन्टल लाइन है ये और देन फिर पोटेंशियल एनर्जी बढ़ गई, उससे पहले जीरो है, उससे पहले जीरो है, मतलब मॉलिक्यूल पास लाए जा रहे हैं और पास लाए जाने के बावजूद पोटेंशियल एनर्जी में कोई चेंज नहीं आ रहा और फिर अचानक पोटेंशियल एनर्जी बढ़ना चालू हो गई। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हमारा कैलकटा था, कैलकटा, ठीक। अच्छा, और एक क्वेश्चन और, एक क्वेश्चन और है, ये अभी पूछा गया पिछले साल। इसमें इन्होंने कहा है कि अगेन वही इक्वेशन दी है, Z V minus B is equal to R T, और del Z by del P, मतलब कहा गया कि अगर हम कंप्रेसिबिलिटी फैक्टर और पी का ग्राफ बनाएं तो जैसे आइडियल गैस के लिए तो z is equals to one वाला ग्राफ ये होता है, और अगर ये इक्वेशन फॉलो हो रही होगी तो ग्राफ ऐसे स्ट्रेट लाइन आएगा, अभी मैंने बताया था। तो dz by dp, इस ग्राफ पे dz by dp मतलब dy by dx, dy by dx का मतलब स्लोप ऑफ द कर्व, और स्लोप ऑफ द कर्व अभी मैंने आपको बताया था b बाय आर टी होता है, जिसको इन्होंने x b by R T लिख रखा है। इसका मतलब x की वैल्यू है वन, इसका आंसर वन है। कुछ भी नहीं, बस अब बच्चे देख के इसको डर गए, अरे del Z by del P पता नहीं क्या लिख दिया, कुछ भी नहीं लिखा है। Del Z by del P का मतलब T Y by D X लिखा हुआ है, और D Y by D X हमें पता है स्ट्रेट लाइन कर्व आता है इस इक्वेशन का, और उसका स्लोप होता है बी बाई आर टी, तो इसका आंसर हमारा वन था। ठीक, तो इतनी क्वेश्चंस थे बेटा जो हम लोगों ने गैसियस स्टेट में डिस्कस किया, और आई होप कि मैंने बहुत सारी बातें आपको बताई जो आपके अच्छे काम आने वाली हैं। बहुत अच्छे से इसको फॉलो करना, ध्यान रखना और, और ज़्यादा अपने क्वेश्चंस की प्रैक्टिस इसी तरह से करना। हम लोग अगले वीडियो में फिर मिलेंगे। Thanks for watching and keep rocking बेटा। Take care, thank you.